Hello everyone, welcome to YCT book official. कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि सब अच्छे होंगे। चलिए हम लोग बात कर रहे थे ह्यूमन फिजियोलॉजी की। ह्यूमन फिजियोलॉजी में कुछ टॉपिक ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं। आज जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा कंकाल तंत्र। इसको बोलते हैं स्केलेटन सिस्टम, ठीक है। तो इसकी बात करेंगे कंकाल तंत्र, इसी को इंग्लिश में स्केलेटन सिस्टम, जो कि आपके बॉडी में जो भी बोनी स्ट्रक्चर है, मतलब कि जो आपकी बॉडी का मेन ढांचा है, इससे बना होता है। तो चलिए बात करेंगे इसमें आपको पढ़ना क्या क्या है। देखिए कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनकी बात करेंगे। आल्सो एक चीज और ध्यान रखिएगा, आपकी बॉडी में जो बोन्स हैं, बोन्स के अलावा भी मसल्स हो गई, ठीक है, जो पेशी होती है, उन सब की भी बात करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन की। रेखित और अरेखित पेशी कोशिकाओं में क्या अंतर होता है, आपको बताना है। रेखित और अरेखित, ये दो टाइप की पेशी आप पढ़ते हो ना, तो रेखित और अरेखित पेशी में क्या अंतर होता है। सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे पहला ऑप्शन है अरेखित पेशियां तंत्रिकाओं से नहीं जुड़ी होती हैं, जबकि रेखित पेशियां जुड़ी होती हैं, ठीक है। बी ऑप्शन है रेखित पेशियों में केंद्रक नहीं होता है, जबकि अरेखित पेशियां द्विकेंद्रक होती हैं। क्लियर। सी ऑप्शन दिया है अरेखित पेशियों का अरेखित अरेखित पेशियों का ऐच्छिक संकुचन नहीं होता है, जबकि ऐच्छिक पेशियों का अपनी इच्छा से संकुचन होता है। क्लियर। एंड डी ऑप्शन दिया है अरेखित पेशी की तुलना में सभी रेखित पेशियां प्रतिवर्ती क्रिया द्वारा कार्य करती हैं। Rrb group d 2022 का पूछा हुआ क्वेश्चन है। चलिए बताएंगे क्या होगा इसके लिए राइट आंसर। रेखित और अरेखित पेशियों में क्या अंतर होता है। तो देखिए इसमें ध्यान रखेंगे, अरेखित पेशियां जो होती हैं, अरेखित पेशियों का ऐच्छिक संकुचन नहीं होता है। ऐच्छिक संकुचन से मतलब है कि आप अपनी इच्छा से इनको कन्वर्ट नहीं कर सकते हो। एज एग्जाम्पल जैसे आप ऐसे समझिए, जो आपकी हार्ट की पेशियां हैं, या फिर हार्ट छोड़ दीजिए, हार्ट में वैसे कार्डियक पेशी देखने को मिलती है जिनको कार्डियक मसल्स कहा जाता है, है ना, तो हार्ट में वो होती हैं। उसके अलावा जैसे कि आपका स्टमक हो गया, स्टमक में जो पैरा पैरास्टालसिस मूवमेंट होता है, फूड कंटिन्यूअस क्या करता है, रोल करता रहता है, अपने आप को एचसीएल से मिक्स करता रहता है, तो वो किन पेशी के किन पेशी के माध्यम से होता है, वो होता है इनवॉलेंट्री मसल्स के माध्यम से, जिनको अनैच्छिक पेशियां कहा जाता है। तो वही बात है, वही अरेखित पेशियां होती हैं। अरेखित पेशियों का ऐच्छिक संकुचन नहीं होता है, जबकि ऐच्छिक पेशियों का अपनी इच्छा से संकुचन होता है, ठीक है। ऐच्छिक पेशियां वो होती है जैसे कि आपके हाथ में हो गई, ठीक है, आप अपने हाथ को कहाँ पर रखना है, पेन पकड़ना है कि नहीं पकड़ना है, लिखना है कि नहीं लिखना है, ये आप अपनी इच्छा से तय करोगे, है ना। तो ऐसी चीजें जो आप अपनी इच्छा से या ऐसी मसल्स जिनको आप अपनी इच्छा से मूव कर पाओगे, वो कैसी होती हैं, उनको कहा जाता है, वो कहलाएंगी ऐच्छिक पेशियां, ठीक है।
अनैच्छिक पेशियां क्या होती हैं? तो अनैच्छिक पेशियां ऐसी पेशियां होती हैं जिनमें आपका बस नहीं चलता, जैसे कि आपकी आंख की पलक हो गई, उसको आप कंट्रोल नहीं कर सकते, बहुत टाइम तक कंट्रोल नहीं कर सकते, उसमें भी अनैच्छिक पेशियां देखने को मिलती हैं। तो यही अंतर है कि अरेखित पेशियों का ऐच्छिक संकुचन नहीं होता है, जबकि ऐच्छिक पेशियों का अपनी इच्छा से संकुचन होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारी व्यायाम के दौरान जब ऊर्जा की मांग अधिक होती है लेकिन ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए ऑक्सीजन की आपूर्ति सीमित होती है तो मांसपेशियों की कोशिकाओं को दर्शाती है। क्या होगा? फर्स्ट ऑप्शन लैक्टिक अम्ल के निर्माण, बी ऑप्शन पायरुवेट के संचय, सी ऑप्शन दिया है एथेनॉल के संश्लेषण या फिर जल की हानि। कौन सी प्रक्रिया होती है जब आप क्या कर रहे होते हो, भारी व्यायाम कर रहे होते हो, जिम कर रहे होते हो, कसरत कर रहे होते हो, दौड़ रहे होते हो, तो उस टाइम कौन सी चीज का फॉर्मेशन होता है आपकी मांसपेशियों की कोशिकाओं में? चलो अच्छा क्वेश्चन है, बताएंगे। rrb group d 2022 में पूछा हुआ है, क्या होगा इसके लिए राइट आंसर? देखिए भारी व्यायाम के दौरान जब ऊर्जा की मांग अधिक होती है, ऑब्वियस सी बात है भैया, काम अधिक कर रहे हो तो एनर्जी भी अधिक चाहिए ना। जब आप रनिंग कर रहे होते हो, जिम कर रहे होते हो, तो उस टाइम आपको एनर्जी की रिक्वायरमेंट एज कंपेयर टू जब आप क्या है नॉर्मल स्टेट में हो तो उससे ज्यादा होती है, ठीक है, वही बात हो रही है। लेकिन ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए ऑक्सीजन की आपूर्ति सीमित होती है, लेकिन अब बॉडी में क्या है, रिक्वायरमेंट ज्यादा है लेकिन ऑक्सीजन की कमी कम है, है ना, ऑक्सीजन कम है और उतनी एनर्जी नहीं मिल पाती है, तो आपकी मांसपेशियों की कोशिकाओं में एक चीज का निर्माण होता है, वो कौन सी चीज है? तो वो है लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन, ठीक है। क्या होता है यहाँ पर, लैक्टिक एसिड, लैक्टिक एसिड का एसिड फॉर्मेशन होता है, लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन देखने को मिलता है। और इसी लैक्टिक एसिड के कारण कभी-कभी क्या होता है कि जब ये मांसपेशियों में जमा हो जाता है तो उसके बाद क्या होता है, आपने देखा होगा, सबके साथ हुआ भी होगा, कई बार आपकी नस खिंच जाती है। वो नस खींचने का रीजन यही होता है कि वहां पर लैक्टिक एसिड क्या है, इकट्ठा हो जाता है, या उस मांसपेशी में कहते नहीं है कि हमारी नस खिंच गई है, अचानक से सोते सोते पता चल रहा है। और वो तब होता है जब आप कोई भारी काम कर रहे होते हो, उस टाइम हो सकता है लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन हुआ हो, लेकिन वो रिएक्ट बाद में करेगा जब आप नॉर्मल स्टेट में होगे। तो सोते सोते कई बार होता है ना कि कमर की नस खिंच गई, पैर की नस खिंच गई, तो वो इसी लैक्टिक एसिड के फॉर्मेशन के बाद होता है। और लैक्टिक एसिड जब जमा हो जाता है तो उसी की वजह से, और वो बहुत पेनफुल होता है, है ना, सबसे सबने महसूस भी किया होगा। तो ये काफी पेनफुल होता है। क्यों? क्योंकि लैक्टिक एसिड किसकी कमी से बनता है? ये जब ऑक्सीजन की कमी रहती है तब ये मांसपेशियों में इकट्ठा होता है, और इसी की वजह से क्या होता है, खिंचाव होता है कभी-कभी, ठीक है। तो चलिए ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 400 मीटर की दौड़ में भाग लेने के बाद आपको ऐंठन होती है, निम्न में से कौन सा विकल्प इसका सबसे सटीक कारण हो सकता है? चलिए भैया 400 मीटर की दौड़ करवा रहे हैं और 400 मीटर की दौड़ करने के बाद क्या हो रहा है, आपको ऐंठन महसूस हो रही है, तो इसका सबसे सटीक उदाहरण क्या हो सकता है? फर्स्ट ऑप्शन है ऑक्सीजन और पाइरुवेट का ग्लूकोज में परिवर्तन, बी ऑप्शन है ऑक्सीजन की पर्याप्त उपस्थिति और पाइरुवेट का लैक्टिक अम्ल में परिवर्तन, सी ऑप्शन है ऑक्सीजन की कमी और पाइरुवेट का लैक्टिक अम्ल में परिवर्तन, या फिर डी ऑप्शन होगा ऑक्सीजन की कमी और पाइरुवेट का एथेनॉल में परिवर्तन। ये भी 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। चलिए भाई बताएंगे क्या होगा इसके लिए एग्जैक्ट आंसर। तो देखिए अभी जो लास्ट लास्ट क्वेश्चन हमने डिस्कस किया वो भी ऐसा ही था कि क्या हो रहा है, जब आप भारी काम कर रहे हो, जिम कर रहे हो, है ना, कोई ऐसा काम कर रहे हो जिसमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट ज्यादा है एज कंपेयर टू जब आप नॉर्मल स्टेट में हो, तो नॉर्मल स्टेट में आपको नॉर्मल एनर्जी मिल रही है, आपकी बॉडी में जितना ऑक्सीजन है वो क्या कर रहा है, वो पाइरुवेट को कन्वर्ट कर रहा है कंटिन्यूअस ग्लूकोज में और आपको एनर्जी मिल रही है, ठीक है, वो नॉर्मल स्टेट हो गई। लेकिन जब आप कोई ऐसा काम कर रहे हो, भारी काम कर रहे हो जिसमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट ज्यादा है, अब एनर्जी ज्यादा चाहिए भैया, लेकिन क्या हो रहा है कि बॉडी में उतना ऑक्सीजन ही नहीं है, तो ऑक्सीजन की कमी की वजह से क्या होता है, पाइरुवेट किस में कन्वर्ट होता है, लैक्टिक एसिड में, जिसकी वजह से ये ऐंठन होती है, ये दर्द होता है, ठीक है। तो इसका रीजन हो जाएगा कि ऑक्सीजन की कमी और पाइरुवेट का लैक्टिक एसिड में कन्वर्जन, यही इसका रीजन है। इसी वजह से क्या होता है कि जब आप भारी वर्क कर लेते हो उसके बाद आपकी बॉडी में क्या होता है, पेन होता है, है ना। शुरू शुरू में जिम करने जाएंगे एक दो दिन तो उसके बाद बहुत ज्यादा पेन होता है, मांसपेशियों में इतना खिंचाव होता है। क्यों? क्योंकि उसका एक नॉर्मल स्टेट में जब आप रह रहे हो तो नॉर्मल बॉडी आपकी रिएक्ट कर रही है, लेकिन जब आपने कंटिन्यूअस क्या कर लिया, एक दिन जैसे होता नहीं है कि आप एक दिन रनिंग करने जाओ और चार दिन घर पे बैठ जाओ, तो उसके बाद भी वही चीजें होती हैं। क्यों? क्योंकि वहां पर एक दिन क्या होता है, आपने अपनी बॉडी को ऐसे क्रियाएं दे दी हैं, ऐसे एक तरह से ऐसे स्टेट में ला दिया है कि ऑक्सीजन की कमी हो गई। अब ऑक्सीजन की कमी है, that means कि पाइरुवेट किस में कन्वर्ट होगा, लैक्टिक एसिड में, और इसी लैक्टिक एसिड के जमाव के कारण बॉडी में फिर ऐंठन होती है, ठीक है। चलिए ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर एग्जैक्ट राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेखित पेशियों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? आपको राइट स्टेटमेंट बताना है। फर्स्ट ऑप्शन, इनकी कोशिकाएं लंबी अंशुलित सिरों वाली और अशाखित होती हैं। बी ऑप्शन दिया है, इनकी कोशिकाएं लंबी बेलनाकार अंशुलित और अशाखित होती हैं। सी ऑप्शन, इनमें स्पष्ट हल्के और गहरे पट्ट उपस्थित होते हैं। एंड डी ऑप्शन दिया है, इनकी कोशिकाएं अंशुलित और बेलनाकार आकृति वाली तथा शाखित होती हैं।
चलिए भाई बताएंगे क्या होगा इसके लिए राइट आंसर। आपको बताना है रेखित पेशियों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही कथन है। ठीक है, तो इनमें एक चीज ध्यान रखेंगे, रेखित पेशियां इनमें होता क्या है, इनमें क्या होता है, इनमें स्पष्ट हल्के और गहरे पट्ट उपस्थित होते हैं। मतलब कि ये जो पेशियां हैं इनमें बीच बीच में ऐसे क्या है, ये स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं जो डार्क कलर के होते हैं और ये स्पष्ट दिखाई देते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ऐसा ही है, ऐच्छिक पेशियों के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन गलत है। अभी सही बताए हैं, अब गलत बताना है। इन पेशियों को कंकाल पेशियां भी कहा जाता है। ठीक है, इन पेशियों को कंकाल पेशियां भी कहा जाता है। ये ज्यादातर अस्थियों से जुड़ी होती हैं। इन मांसपेशियों में क्रमवार हल्की और गहरी पट्टियां दिखाई देती हैं। एंड लास्ट दिया है कोशिकाएं लंबी बेलनाकार अशाखित और एकल केंद्रीय होती हैं। चलिए भाई बताएंगे क्या होगा इसके लिए राइट आंसर। एच ऐच्छिक पेशियों के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन गलत है। यहाँ पर आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट देना है। तो देखिए पहला तो दिया है इन पेशियों को कंकाल पेशियां भी कहा जाता है, बिल्कुल करेक्ट है। ये ज्यादातर अस्थियों से जुड़ी होती हैं, ये भी सही है। इन मांसपेशियों में क्रमवार हल्की और गहरी पट्टी दिखाई देती है, अभी हमने देखा, ये भी सही है। इसमें लास्ट में दिया है कोशिकाएं लंबी बेलनाकार अशाखित और एकल केंद्रीय होती हैं, यही गलत है, आपको गलत ही बताना था। तो आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा option number D. Clear, option D हो जाएगा। केंद्रिकाएं लंबी बेलनाकार अशाखित और एकल केंद्रीय नहीं होती हैं इनमें। ठीक है, चलिए इनमें ध्यान रखेंगे इनकी जो कोशिका सॉरी इनकी जो कोशिकाएं हैं वो बहुकेंद्रकीय तथा दंड के आकार की होती हैं। तो ऑप्शन डी के साथ जाएंगे, ऑप्शन डी यहाँ पर इनकरेक्ट है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किसकी वजह से हमारी मांसपेशियों में ऐंठन, जिसको क्रैम्प्स कहते हैं, क्रैम्प्स होते हैं, क्रैम्प्स उत्पन्न होते हैं ऑक्सीजन की अधिकता के कारण, कार्बन डाइऑक्साइड की अधिकता के कारण, ऑक्सीजन की कमी के कारण या फिर कार्बन डाइऑक्साइड की कमी के कारण। तो आपने अभी पढ़ा ऑक्सीजन की कमी के कारण क्या होता है, लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन होता है, लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन होता है और इसी लैक्टिक एसिड के फॉर्मेशन के फलस्वरूप ये जब मांसपेशियों में इकट्ठा होता है तो उसकी वजह से क्रैम्प्स आते हैं, है ना। क्रैम्प्स जिसको आप ऐंठन कहते हो, तो ये सडन क्या होता है आपकी बॉडी में कहीं ना कहीं ऐसे होता है कि पैर खिंच गया, पैर की नस में क्रैम्प आ गया, कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है जिसकी वजह से, और इसका रीजन क्या है, इस लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन होना। ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड्डी की कोशिकाएं एक कठोर मैट्रिक्स में सन्निहित होती हैं जो बनी होती हैं। किस चीज की बनी होती हैं? हड्डी की कोशिकाएं जो बोन्स होती हैं उनकी सेल्स किस चीज की बनी हुई होती हैं? फर्स्ट ऑप्शन फ्लोराइड और कैल्शियम की, बी ऑप्शन कैल्शियम और फास्फोरस की, C option phosphorus and potassium की, एंड डी ऑप्शन दिया है पोटेशियम और कैल्शियम की। चलिए बताएंगे किसकी बनी हुई होती हैं। हड्डी की कोशिकाएं एक कठोर मैट्रिक्स में सन्निहित होती हैं जो कि बनी हुई होती हैं। किस चीज की बनी हुई होती हैं? अस्थि कोशिकाएं एक कठोर मैट्रिक्स में सन्निहित होती हैं और उसका फॉर्मेशन किससे होता है? तो ध्यान रखेंगे ये कैल्शियम और किससे, और ये फास्फोरस जिसको पी से रिप्रेजेंट करते हैं, इससे मिलकर बनी होती हैं, है ना। तो ऑप्शन बी हो जाएगा कैल्शियम और फास्फोरस, इनके यौगिकों से मिलकर बनी हुई होती हैं। Option B is the right answer. Next question देखेंगे, अधिकांश जंतुओं में गति इनमें से किन तंत्रों की समन्वित गतिविधियां हैं? फर्स्ट ऑप्शन पेशीय, कंकाल और तंत्रिका तंत्र, बी ऑप्शन केवल पेशीय तंत्र, केवल तंत्रिका तंत्र, या फिर केवल कंकाल और तंत्रिका तंत्र। आपको बताना है अधिकांश जंतुओं में जो गति होती है उनमें जो मूवमेंट होता है वो किसकी किसकी वजह से होता है। देखिए यहाँ पर सीधे से बात है, एक तो होता है पेशीय तंत्र जिसको आप मस्कुलर स्ट्रक्चर कहते हो, या फिर पेशीय तंत्र को और क्या सॉरी इसको क्या कहते हैं, मस्कुलर सिस्टम कहते हैं। दूसरा हो गया कंकाल तंत्र जिसको आप स्केलेटन सिस्टम कहते हैं, एंड तीसरा है वो मेन इंपॉर्टेंट है, ये चीजें तभी काम करेंगी जब आपका नर्वस सिस्टम प्रॉपर काम कर रहा होगा, ठीक है। तो ये तीनों जो ऑर्गन सिस्टम है ये तीनों एक साथ मिलकर बॉडी के मूवमेंट में हेल्प करते हैं। तो इसमें क्या है, इसमें लिख भी लीजिए, पेशीय हो गया, पेशीय को क्या बोलते हैं, पेशीय, इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलते हैं मस्कुलर सिस्टम, मस्कुलर सिस्टम, ठीक है। उसके बाद दूसरा क्या है, कंकाल तंत्र, कंकाल जिसको आप बोलते हो skeleton system, skeleton system. And तीसरा है जिसको तंत्रिका तंत्र बोलते हैं, इसको बोला जाता है क्या, नर्वस सिस्टम, अभी लास्ट सेशन में हमने डिस्कस किया था नर्वस सिस्टम के बारे में। नर्वस सिस्टम और एंडोक्राइन सिस्टम, ये दो ऐसे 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 ऑर्गन सिस्टम है जो हमारी बॉडी को संपूर्ण रूप से क्रिया देते रहते हैं, हमारी बॉडी को संपूर्ण रूप से संचालित करते हैं। अगर इनमें से दोनों में से कोई भी इनबैलेंस हुआ, एंडोक्राइन सिस्टम में आप क्या पढ़ते हो बेटा, तो वहां पर हम पढ़ते हैं जितने भी हार्मोनल एक्टिविटीज हैं, हार्मोनल चेंजेस हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं, क्या चेंजेस हो रहे हैं, कैसे हार्मोन्स रिएक्ट करेंगे, ये सारे के सारे प्रोसेस हम एंडोक्राइन सिस्टम में पढ़ते हैं। आल्सो जैसे कि आप तंत्रिका तंत्र की बात करते हो, जिसको आप क्या बोलते हो, इसको बोलते हो आप नर्वस सिस्टम। तो नर्वस सिस्टम भी एज ए इंडिकेटर, या आप ऐसे समझ लीजिए कि ये दोनों मिलकर आपस में है ना भाई बहन की तरह काम कर रहे हैं। अगर कोई भी काम करना बंद किया तो क्या है, बॉडी प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं कर पाएगी। तो दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन अभी आपसे पूछा गया है अधिकांश जंतुओं में गति, गति जिसको आप मूवमेंट कहते हैं, इनमें से किन तंत्रों को समन्वित करके होता है। तो समन्वित करके कौन-कौन से तंत्र हैं जो मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, तो वो होता है, पहले तो बात करेंगे पेशीय तंत्र की, जिसमें आपको पता है ऐच्छिक और अनैच्छिक पेशियां आती हैं, मस्कुलर सिस्टम हो गया। उसके बाद स्केलेटन सिस्टम हमारे शरीर को निश्चित आकार व आकृति प्रदान करता है, और हमारा जो नर्वस सिस्टम है, हमारा जो नर्वस सिस्टम है वो क्या करता है, वो शरीर के विभिन्न अंगों को कंट्रोल करता है, नियंत्रित करता है। तो ये सारे के सारे काम तब होंगे जब ये तीनों एक साथ काम करेंगे, तब ये जाके बॉडी का मूवमेंट हो रहा है। आप ये हाथ हिला रहे हो इधर से उधर, हम लिख रहे हैं पेन से, तो ये ऐसा नहीं है कि एक ही सिस्टम काम कर रहा है, हमारा ब्रेन काम कर रहा है, हमारे हाथ की जो मस्कुलर स्ट्रक्चर है, मसल्स हैं, वो काम कर रही हैं, आल्सो हाथ की जो बोन्स हैं वो भी काम कर रही हैं, है ना। तो तीनों चीजें काम कर रही हैं, तीनों चीजें मिलकर समन्वित होकर क्या कर रही हैं, इस हाथ को इधर से उधर गति दे रही हैं, ठीक है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर, पेशीय जिसको मस्कुलर सिस्टम कहते हैं, कंकाल तंत्र जिसको स्केलेटन सिस्टम कहते हैं, एंड नर्वस सिस्टम जिसको तंत्रिका तंत्र कहते हैं, ये तीनों मिलकर किसी भी जंतु में किसी भी ऑर्गन को, हाथ को मूवमेंट करना है तो वो तीनों के तीनों ये ऑर्गन सिस्टम रिस्पॉन्सिबल होंगे। अगर तीनों में से एक भी नहीं काम करेगा, मान लीजिए मस्कुलर स्ट्रक्चर में कोई कमी आ गई, ठीक है, आपकी मसल्स में कोई दिक्कत आ गई, मसल्स में चोट लग गई या मसल्स प्रॉपर वर्क नहीं कर रही, तो क्या आप हाथ को मूव कर पाओगे? जैसे होता है ना कि आपके हाथ में कभी-कभी मान लीजिए चोट लग जाती है तो आपके हाथ में दर्द होता है और आप प्रॉपर कोई काम नहीं कर पाओगे, या हड्डी टूट गई, मान लीजिए मसल्स ठीक है लेकिन हड्डी टूट गई तो क्या कर पाओगे? और सबसे मेन इंपॉर्टेंट तो ब्रेन है, अगर ब्रेन ही डैमेज हो गया तो क्या होता है, जैसे आपने सुना होगा पैरालिसिस होता है, तो पैरालिसिस में क्या होता है, उस ब्रेन में के, ब्रेन के उस पार्ट में मे भी चोट लग गई जिससे आपके हाथ की या पैर की जो मूवमेंट है वो कंट्रोल हो रही थी। तो अगर उस उस ब्रे, ब्रेन के उस पार्ट की सेल्स डैमेज हो गई तो उसके बाद वो कंट्रोल नहीं रहेगा और वो मूवमेंट कर ही नहीं पाओगे। भले ही आपके हाथ ठीक हैं, पैर ठीक हैं, लेकिन वो मूवमेंट नहीं कर पाओगे। तो ये तीनों जब साथ रहेंगे तभी क्या होगा, मूवमेंट हो पाएगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कठोर शारी कठोर शारीरिक श्रम, जिसको इंटेंस एक्टिविटी कहते हैं, के बाद हुई पैर की पेशियों के ऐंठन से राहत पाने का एक अच्छा तरीका क्या है? चलो अभी हम पढ़ रहे थे कि क्या हो रहा है, जब हम ज्यादा काम कर रहे हैं या ज्यादा अपनी बॉडी में बॉडी से क्या कर रहे हैं, काम करवा रहे हैं, ज्यादा परिश्रम करवा रहे हैं, तो हमारी बॉडी भी ऐंठन में आ जाती है, है ना। कह रही है कि मैं भी ऐंठूंगी, तो हमारी बॉडी में ऐंठन हो जाती है। तो उससे क्या है भाई, उस बॉडी है तो उसको वापस से काम में लाना है, तो उसके लिए क्या करना है, उसके लिए उसको वापस से ऐंठन से ठीक करना है, उसके जो क्रैम्प्स हैं उसको ठीक करना है। तो उसके लिए क्या तरीका है? फर्स्ट ऑप्शन है गर्म मीठा दूध या फिर चाय पीना। बी ऑप्शन है आइस पैक को पैरों पर रगड़ना। सी ऑप्शन है गर्म पैड से हल्की मालिश करना या फिर दर्द निवारक मरहम लगाना। चलो बताएंगे क्या होगा इसके लिए राइट आंसर, क्या होगा इसके लिए राइट आंसर। कठोर शारीरिक शारीरिक श्रम जिसको इंटेंस एक्टिविटी के बाद हुई पैर की पेशियों में ऐंठन से राहत के लिए कौन सा एक सबसे अच्छा तरीका है? तो देखिए, अच्छा ये हो क्यों रहा है, क्योंकि आपकी बॉडी में मांसपेशियों में लैक्टिक एसिड का क्या है, संचयन हो गया है, है ना। लैक्टिक एसिड फॉर्मेशन हुआ, उसके बाद वो मांसपेशियों मांसपेशियों में, मसल्स में वो संग्रहित हो गया है, जिसकी वजह से ये क्रैम्प्स आए। तो अब उस लैक्टिक एसिड को आपको क्या करना है, रिजॉल्व करना है। तो वो उसके लिए तरीका होता है, या मांसपेशियों की सीधी सीधी थकान मिटानी है आपको, तो उसके लिए है कि गर्म पैड से हल्की हल्की मालिश करें पैर पे, है ना, जहां पर ऐंठन है उस पे क्या है, गर्म पैड की मदद से उस पे मालिश करें। तो इससे क्या होगा कि जो भी मांसपेशियों में असंतुलित रक्त प्रवाह है, मांसपेशियों के भीतर जो उन्नयन है, असंतुलन है, वो क्या होगा, ठीक हो जाएगा, और लैक्टिक एसिड वो धीरे धीरे क्या होगा, रिजॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आपके क्रैम्प्स ठीक हो जाएंगे। ठीक है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेशियों के ऐंठन का क्या कारण होता है? रक्त में निम्न ग्लूकोज स्तर, जिसको हाइपोग्लाइसीमिया कहा जाता है।
बी ऑप्शन है तंत्रिक, तांत्रिक पेशियां संधियों का अत्यधिक उत्तेजन, सी ऑप्शन पेशियों को होने वाली ऑक्सीजन आपूर्ति में कमी, या फिर शरीर की थकान और कमजोरी। क्या होगा राइट आंसर? चलिए बताएंगे पेशियों के ऐंठन का कारण क्या है। तो अभी हमने डिस्कस किया पेशियों में होने वाली ऑक्सीजन कमी। ऑक्सीजन क्या होगी, यहाँ पर ऑक्सीजन की कमी होती है जिसकी वजह से पायरुविएट किस में कन्वर्ट होता है, ये पायरुविएट पायरुविएट कन्वर्ट होता है किस में, लैक्टिक एसिड में, है ना। अब ये लैक्टिक एसिड जब हमारी मसल्स में संचयित हो जाता है, जो संचयन हो जाता है उसका, तो इसकी वजह से ही क्या होता है, क्रैम्प्स आते हैं। तो ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? I think ये तो सबको पता होगा। सबसे पहला है जानवास्थि, उसके बाद उरोस्थि, टीबिया या फिर जांघ की हड्डी। मानव शरीर की, ये तो सब पढ़ते आ रहे हैं बहुत टाइम से, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? चलो बताएंगे कौन सी है। तो मानव शरीर की, अच्छा एक क्वेश्चन और बताइएगा आप पहले, सबसे पहले तो यही बताइए मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी, longest bone in the human body, longest bone, ठीक है, लॉन्गेस्ट बोन। उसके बाद हार्डेस्ट सबस्टेंस भी बताइए, hardest substance in human body, ठीक है, ये दोनों पॉइंट बताइए क्योंकि ये भी क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। हार्डेस्ट सबस्टेंस कौन सा है, सबसे कठोर कठोर पदार्थ हमारी हमारी बॉडी में कौन सा होता है, और लॉन्गेस्ट बोन तो आपको बताना है यहाँ पे। यहाँ पे I think सबको पता होगा ये कौन सी बोन होती है, ये होती है फीमर बोन, है ना, कौन सी, जिसको फीमर कहा जाता है। और ये कौन सी बोन है जिसको जांघ की हड्डी कहते हैं, फीमर बोन, फीमर बोन, ठीक है, इसको क्या कहते हैं, जांघ की हड्डी कहते हैं। आपकी जो थाई बोन है, थाई बोन भी बोला जाता है इसको, जांघ की हड्डी, या इसी का जो नाम है इसको फीमर बोन कहा जाता है। लॉन्गेस्ट बोन पूरी बॉडी में सबसे लंबी होती है। स्मॉलेस्ट बोन कौन सी होती है, स्मॉलेस्ट बोन, चलो स्मॉलेस्ट बोन कौन सी होती है, तो ये आपने पढ़ा है ईयर ऑसिकल्स। आपकी जो कान की हड्डियां होती हैं, एक कान में कितनी हड्डियां होती हैं, एक कान में तीन ईयर ऑसिकल होती हैं, दोनों कानों को मिला के छह ईयर ऑसिकल्स होती हैं। तो छह ईयर ऑसिकल्स में आपने पढ़ा होगा मेलस, इनकस और स्टेपीज। स्टेपीज स्मॉलेस्ट बोन होती है पूरी ह्यूमन बॉडी की, ठीक है, तो ये भी लिख लीजिएगा। स्मॉलेस्ट बोन है उसको ईयर ऑसिकल कहा जाता है, ईयर ऑसिकल।
ठीक है, ईयर ऑसिकल। और ये नाम क्या है इसका? इसको कहते हैं स्टेपीज। ये क्या है? स्मॉलेस्ट बोन है, सबसे छोटी बोन है हमारी पूरी ह्यूमन बॉडी में। ईयर ऑसिकल कान की हड्डियां कहलाती हैं। एक कान में तीन हड्डियां देखने को मिलती हैं, इनकस, स्टेपीज और मेलस। ठीक है, ये तीन हड्डियां होती हैं, इन तीनों में सबसे छोटी स्टेपीज होती है और इसी स्टेपीज को पूरी ह्यूमन बॉडी में सबसे स्मॉलेस्ट बोन के स्मॉलेस्ट बोन के रूप में भी काउंट किया जाता है। लॉन्गेस्ट बोन आपने पता कर लिया, ये है femur bone. Hardest substance in human body, चलो ये फटाफट से बताएंगे आप लोग, ये कमेंट में लिख के बताएंगे। ठीक है, hardest substance in human body ये कमेंट में करके बताएंगे। आगे बढ़ेंगे हम नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? रीढ़ की हड्डी, प्रंगडिका, कंधे की हड्डी या फिर जांघ की हड्डी? ये है ऑप्शन डी, जांघ की हड्डी, जिसको क्या कहते हैं? फीमर बोन कहा जाता है। क्या कहते हैं? Femur bone. Clear. Next question देखेंगे, मानव शरीर में मौजूद सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? अभी जो क्वेश्चन पूछा वही क्वेश्चन है। चलो फर्स्ट ऑप्शन है उंगली का नाखून, आपके जो नेल्स हैं वो, खोपड़ी की हड्डी जो आपकी स्कल बोन है वो, नी कैप, नी कैप जिसको आप क्या कहते हो? घुटने की हड्डी, यहाँ पर जिसको क्या कहते हैं? नी कैप कहते हैं, या फिर दांत की परत। कौन सा सबसे हार्डेस्ट सबस्टेंस होता है ह्यूमन बॉडी में? क्लियर। मानव शरीर में मौजूद सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? चलिए, तो सबसे कठोर कठोर पदार्थ क्या होता है? आपका दांत की जो परत होती है, टूथ इनेमल कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? टूथ इनेमल। ये हार्डेस्ट सबस्टेंस है पूरी ह्यूमन बॉडी में, सबसे कठोर होता है। आपके दांत के ऊपरी परत जो होती है व्हाइट कलर की जो होती है, वही क्या है? सबसे हार्डेस्ट सबस्टेंस है पूरे ह्यूमन बॉडी में। क्लियर। तो दांत की परत जो होती है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मानव शरीर में सबसे लंबी हड्डी कहाँ पाई जाती है? अगेन सबसे लंबी हड्डी कह लीजिए, लॉन्गेस्ट बोन कह लीजिए, क्या होगा? फर्स्ट ऑप्शन भुजा में, भुजा किसको बोलते हैं? ये वाला हाथ का ये पार्ट हो गया, ठीक है। उसके बाद भुजा के ऊपरी हिस्से में, पैर में या फिर जांघ में, कहां पर सबसे लंबी बोन देखने को मिलती है? ये क्वेश्चन अभी किया। मानव शरीर में सबसे लंबी हड्डी कहां पर देखने को मिलती है? तो अगेन आपकी थाई बोन होती है, जो जांघ की हड्डी है ना, इसको कौन सी बोन कहा जाता है? ये बोन कहलाती है फीमर बोन। ठीक है, आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मानव शरीर में पाई पाई जाने वाली वह एकमात्र पेशी कौन सी है जो दोनों सिरों पर जुड़ी जुड़ी नहीं होती है? फर्स्ट ऑप्शन त्रि त्रिशिरस्क है, जीभ है, द्विशिरस्क है या फिर अभिवर्तनी है। मानव शरीर में पाई जाने वाली वह एकमात्र पेशी कौन सी है जो दोनों सिरों पर जुड़ी नहीं होती है?
चलो भाई बताएंगे, मानव शरीर में पाए जाने वाली वह एकमात्र कौन सी पेशी है जो दोनों सिरों पर जुड़ी नहीं होती, एक साइड से ये अटैच होती है और दूसरे साइड से साइड से क्या होती है, फ्री होती है, बताएंगे। तो ये है आपकी क्या, टंग, जीभ जिसको बोलते हैं, है ना। आपकी जीभ आगे देखिए पीछे से क्या है, यहाँ पे गले के पास आपकी ये जीभ जुड़ी रहती है, यहाँ पर ये मस्कुलर, आपको पता है जीभ क्या है, टंग क्या है, एक मस्कुलर स्ट्रक्चर है, पेशीय पेशीय का पेशियों का बना हुआ एक पूरा का पूरा क्या है, स्ट्रक्चर है। और ये पीछे साइड यहाँ पे जुड़ा हुआ होता है, आगे साइड क्या है जिससे आप बोल पा रहे हो, अगर आगे भी जोड़ देंगे उसको तो आपका वो मूवमेंट नहीं कर पाएगी और आप बोल पा बोल नहीं पाओगे, ठीक है। तो ये जीभ आपको पता है कि ये मस्कुलर स्ट्रक्चर है और ये एक साइड से जुड़ा हुआ होता है, दूसरे साइड से ये फ्री रहता है। क्लियर, ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है, मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे बड़ी संधि कौन सी है? फर्स्ट ऑप्शन स्कंद संधि, बी ऑप्शन जानु संधि, सी ऑप्शन ग्रीवा संधि या फिर श्रोणी संधि। एनटीपीसी 2021 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। चलिए बताएंगे, मानव शरीर में पाई जाने वाले सबसे बड़ी संधि कौन सी है? संधि को मतलब संधि बोलते हैं जॉइंट्स को, ठीक है। जॉइंट्स पढ़ने पढ़े हैं आप, जॉइंट्स कौन सा है, कौन सी सबसे बड़ी क्या है, जॉइंट्स होती है? तो देखिए आपकी बॉडी में कई सारे जॉइंट्स होते हैं, जैसे कि एक तो ये क्या होता है, ये जो आपका शोल्डर जॉइंट है, ये शोल्डर क्या होते हैं, यहाँ पर जो हड्डियां होती हैं स्कैपुला, इनसे ह्यूमरस बोन, ये वाली हड्डी क्या कहलाती है, ह्यूमरस बोन कहलाती है। और ये जो आपके कंधे की हड्डी है ये स्कैपुला कहलाती है। तो इससे जो जॉइंट होते हैं, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट ये कहलाता है। ये आप ऐसे ऐसे मूव कर पाते हो ना, ये बॉल एंड सॉकेट। उसके बाद ये जॉइंट होता है, इसको क्या कहते हैं, हिंज जॉइंट कहते हैं। जैसे दरवाजा खुलता है वैसे ये खुलता है ना, तो ये हिंज जॉइंट कहलाता है। यहाँ पर ये जो जॉइंट होता है, दो हड्डियां यहाँ पर होती हैं, रेडियस और अल्ना, और ये ह्यूमरस बोन होती है आपकी। तो ये वाला जो जॉइंट होता है ये क्या कहलाता है, हिंज जॉइंट कहलाता है। ये ऐसे खुलता है, ठीक है, एक ही दिशा में आप मूव कर पाते हो। ये वाला कौन सा जॉइंट है जो आपका शोल्डर जॉइंट कहलाता है, ये आ, ये क्या कहलाता है, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। आप इसको क्या करते हो, आप 360 डिग्री इसको मूव कर पाते हो, है ना। तो अगर 360 360 डिग्री मूव कर पा रहे हैं उसको बॉल एंड सॉकेट जॉइंट्स कहते हैं। उसके बाद आपके पैर में जॉइंट्स देखने को मिलते हैं। अच्छा, पैर के अलावा कमर में भी आपके जॉइंट्स देखने को मिलते हैं। कमर के जो हड्डियां होती हैं, पेल्विक बोन्स जो होती हैं, उनसे आपकी फीमर जुड़ी हुई होती है। और नीचे नीचे जो आपकी नी जॉइंट्स हैं उनसे क्या है, नीचे वाली टीबिया और फिबुला जो आपके क्या है, नीचे वाले पैर की हड्डियां होती हैं, दो बोन वहां पर भी होती हैं, तो उनसे जुड़े हुए होते हैं। वही सबसे क्या है, बड़ी संधि होती है। कौन सी है, इसको बोलते हैं जानु संधि, ठीक है। क्या बोलते हैं, जानु संधि। इसको नी जॉइंट कहा जाता है, नी जॉइंट।
ठीक है, नी ज्वाइंट जिसको जानु संधि कहा जाता है। तो सबसे बड़ी संधि कौन सी होती है ह्यूमन बॉडी में? नी जॉइंट, जिसको आप ये क्या बोलते हैं, ये बीच जो घुटना होता है आपका, वहां पर जो जॉइंट होता है तो उसी को जानु संधि कहते हैं। इसको इंग्लिश में नी जॉइंट कहा जाता है। ये क्या होती है? सबसे बड़ी संधि होती है, लॉन्गेस्ट जॉइंट होता है। क्लियर ह्यूमन बॉडी में। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किसी जंगम जोड़ जिसको मूवेबल जॉइंट की दो हड्डियों के बीच पाए जाने वाले स्नेहक पदार्थ को क्या कहते हैं? जो मूवेबल जॉइंट है, जैसे कि आप कोई भी जॉइंट है और उसके बाद उसको मूव कर पा रहे हैं, वो जॉइंट की मदद से वो मूव होता है, तो उसके बीच में कुछ ना कुछ ऐसा सबस्टेंस होता है जिसकी मदद से वो दोनों जॉइंट्स क्या होते हैं, आपस में मूव कर पाते हैं। वो स्नेहक पदार्थ कौन सा होता है? फर्स्ट ऑप्शन है साइनोबियल द्रव होता है, एमनियोटिक द्रव होता है, इंटरस्टिशियल द्रव होता है, या फिर सेरिब्रो स्पाइनल द्रव होता है। चलो भाई बताएंगे कौन सा द्रव होता है मूवेबल जॉइंट्स के बीच में कौन सा द्रव देखने को मिलता है? साइनोबियल फ्लूइड होता है, एमनियोटिक फ्लूइड होता है, इंटरस्टिशियल फ्लूइड होता है, या फिर सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड होता है। तो ध्यान रखेंगे इस मूवेबल, किसी भी मूवेबल जॉइंट के बीच में साइनोबियल फ्लूइड भरा हुआ होता है। साइनोबियल फ्लूइड की मदद से ही वो क्या होते हैं, मूव करते हैं। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। क्लियर। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक वयस्क मानव शरीर में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? ये भी सबको पता होगा, है ना, कितनी होती है ह्यूमन एडल्ट में। जब बच्चा है तो बच्चे में कितनी होती है, और जब वो ह्यूमन एडल्ट में कन्वर्ट होता है, अच्छा बच्चों में आपको पता है ज्यादा हड्डियां होती हैं, है ना, उसके बाद वो क्या है, जैसे जैसे वो एडल्ट ग्रोथ में जाता है तो वैसे वैसे हड्डियां क्या होती हैं, आपस में जुड़ के एक पूरा स्ट्रक्चर बनाती जाती हैं। और वयस्क व्यक्ति के शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं? दो सौ छह होती हैं ना, ये और ज्यादा होती हैं। चलिए दो सौ छह हड्डियां होती हैं। मानव तथा अन्य कशेरुकी जंतुओं में पूरी शरीर में आपको पता है कि कितनी हड्डियां होती हैं, ये एडल्ट फेज में हम काउंट कर रहे हैं, एडल्ट में कितनी होती हैं? एडल्ट में दो सौ छह होती हैं। बच्चों में कितनी होती हैं? किसी चाइल्ड में, चाइल्ड स्टेज में कितनी होती हैं? तो ये लगभग तीन सौ के आसपास होती हैं, ठीक है। इनकी संख्या कितनी होती है? तीन सौ होती है, तीन सौ होती है। और ये तीन सौ हड्डियां क्या होती हैं, जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है उसकी ग्रोथ होती है तो ये हड्डियां आपस में जुड़ती जाती हैं, और उसके बाद जब वो एडल्ट फेज में आ जाएगा तो उसमें दो सौ छह हड्डियां देखने को मिलती हैं। अच्छा, आपकी बॉडी में दो सौ छह हड्डियां हैं, लेकिन आपका जो स्केलेटन सिस्टम है वो दो पार्ट में डिवाइड होता है।
एक तो होता है एपेंडिकुलर स्केलेटन सिस्टम और दूसरा होता है axial skeleton system. Axial skeleton system आप ऐसे समझिए कि जब आप ऐसे सीधे खड़े हो, ठीक है, ऐसे सीधे खड़े खड़े हो तो ये आपकी पूरी एक्सिस है। एक्सिस के बीचों बीच जो स्केलेटन सिस्टम प्रेजेंट होगा उसको बोलते हैं एक्सियल स्केलेटन सिस्टम, जिसमें आपकी ये स्कल आती है, उसके बाद ये क्या है वर्टिब्रल कॉलम आएगा और आपकी जो रिब्स हैं, ठीक है, रिब्स हो गई वो आती हैं। तो ये किसका पार्ट है, ये हो जाएगा स्केलेटन सिस्टम, कौन सा, जो एक्सियल स्केलेटन सिस्टम है। उसके बाद जो एपेंडिकुलर स्केलेटन सिस्टम आता है उसमें आपके लिम्स आते हैं, हाथ आ गए और पैर आ गए, ठीक है। तो एपेंडिकुलर स्केलेटन सिस्टम में कितनी बोन होती है इसमें भी नोट कर लीजिए। एक क्या है एक्सियल हो गया और दूसरा क्या है एपेंडिकुलर। एक्सियल में कौन कौन से आते हैं, देखिए एक्सियल में आपकी स्कल आती है, उसके बाद क्या है आपका वर्टिब्रल कॉलम आता है एंड आपकी जो ये रिब्स आती हैं, चेस्ट वाला पार्ट हो गया, रिब्स हो गई वो आती हैं, रिब केज कहते हैं इसको, ठीक है, रिब केज, रिब्स हो गई। रिब्स में स्टर्नम बोन भी आती है जो आपकी कहते हैं छाती वाली बोन है, ठीक है, जिससे रिब्स अटैच होती हैं। तो ये आती है सारी। एपेंडिकुलर में क्या क्या आते हैं आपके, हैंड हो गए, हैंड हाथ हो गए और क्या है पैर हो गए, ठीक है, इनको लिम्स कहा जाता है, वैसे लिम्स, लिम्स कहलाते हैं, upper limbs and lower limbs. Upper limbs में ये कितनी है, 60 हड्डी, एक हाथ में 30 हड्डियां होती हैं और एक पैर में 30 हड्डियां होती हैं। तो लिम्स में टोटल कितनी होती हैं, ये टोटल 120 बोन होती हैं, टोटल 120 बोन होती हैं अपर लिम्स और लोअर लिम्स में। एक हाथ में 30 हड्डियां होती हैं तो 30 30 60 हड्डियां हाथों की हो गई और 60 हड्डियां पैरों की हो गई, ठीक है। 60 60 कितने हो गए 120। स्कल में कितनी होती हैं, स्कल में वैसे 29 काउंट किया जाता है, क्यों, क्योंकि एक आपकी है ये हायोड बोन होती है, इसको भी काउंट करते हैं। उसके बाद वर्टिब्रल कॉलम और रिब्स में, इसमें हड्डियां बताइएगा आप, वर्टिब्रल कॉलम कितनी होती हैं और रिब्स में कितनी होती हैं, चलो ठीक है। चलिए वैसे आगे बढ़ते हैं, इतना डिटेल्स में नहीं पूछता है आपसे क्वेश्चन, फिर भी कभी-कभी क्या होता है पूछ लेता है, तो जो मैक्सिमम है क्वेश्चन पूछने वाले वो मैं डिस्कस करती जाऊंगी, ठीक है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है एडल्ट में कितनी हड्डियां होती हैं, 206 होती हैं और चाइल्ड में 300 हड्डियां देखने को मिलती हैं। जब बच्चा छोटा होता है तो उसमें 300 हड्डियां होती हैं और जब बच्चा बड़ा हो जाता है, ग्रोथ हो, जा, हो, हो जाती है अच्छे से बॉडी की, तो उसके बाद जो हड्डियां होती हैं वो 206 हड्डियां होती हैं।
ठीक, चलिए इसको नोट कर लीजिएगा। एक्सियल वैसे अभी आगे डिस्कस करेंगे इसको, एक्सियल अपेंडिकुलर, उसके बाद अपेंडिकुलर में कौन कौन से आते हैं और एक्सियल में कौन कौन से आते हैं, इसको मैं थोड़ा सा डिटेल्स में अभी आगे बताऊंगी। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से अस्थि और मानव शरीर के संबंधित भाग के गलत युग्म का चयन करें। फर्स्ट ऑप्शन है ऊर्ध्व हवन हवस्थि, इसको जबड़ा बोलते हैं, जानुका अस्थि ये पैर में होती है, मणिबंध गर्दन में होती है, या फिर अंतः प्रकोष्ठिका अस्थि ये हाथ में होती है। देखिए ये सारे के सारे क्वेश्चन जो दिए गए हैं ये आपको यहाँ पर हिंदी में, और हिंदी वाली जो ये हड्डियां हैं इनका काफी कठिन क्या होता है प्रोनाउंसिएशन तो ठीक है, बाकी आपको ये समझ में भी नहीं आएंगी। तो मेरी अगर मानेंगे तो आप क्या करिए, इनके इंग्लिश नाम याद कर लीजिए। इंग्लिश नाम जब याद कर लेंगे ना तो वो क्या है, वो क्लियर होते हैं, आल्सो उसमें कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा, उसमें कोई भी आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। वैसे ये जो हिंदी में पेपर दिया गया है इसमें आपको इंग्लिश फॉर्म भी देता है। जब आपका पेपर मान लीजिए आप हिंदी में भी भरते हो, है ना, आपका एग्जाम पैटर्न, तो वो इंग्लिश में भी देता है। तो इंग्लिश वाला अगर आप पढ़ लोगे तो बहुत आसानी से इसको हल कर पाएंगे आप। चलिए इसको हम बताते हैं क्या क्या कौन सी कौन सी बोन कहलाती है। आइए देखिए, ऊर्ध्व ऊर्ध्व हवनस्थि ये कहाँ होती है, इसको कौन सी बोन कहा जाता है, ये हड्डी कहलाती है मैक्सिला बोन, इसको कहते हैं। ये इधर वाले नाम है लिख रही हूं मैं, ठीक है, ये वाले नाम लिख रही हूँ, इनको इंग्लिश में इनको बोल, इसको बोलते हैं मैक्सिला बोन। दूसरा दिया है जानुका अस्थि, जानुका अस्थि को बोलते हैं पटेला बोन, इसको क्या बोलते हैं, पटेला। अब ये अगर आपने पढ़ा होगा तो ये आपको सारे पता होंगे, पटेला कहाँ पर होती है, मैक्सिला बोन कहाँ पर होती है, ठीक है, ये आपको पता होगा। उसके बाद जो मणिबंध होती है, मणिबंध इसको बोलते हैं कार्पल बोन, मणिबंध को क्या बोलते हैं, कार्पल बोन। और अंतः प्रकोष्ठिका अस्थि इसको कहा जाता है अल्ना बोन। ये कौन सी है, ये अल्ना। अब ये नाम आपको सब पता होंगे, अल्ना कहाँ पर होती है, कार्पस कहाँ पर होती है, पटेला कहाँ पर होती है एंड मैक्सिला कहाँ पर होती है, ठीक है। इनको आप भूल जाइए, इनको अभी क्या करिए भूल जाइए। अब आपको बताना है कि सही युग्म का चयन करना है। तो मैक्सिला बोन कहाँ पर होती है, आपके जबड़े में होती है ना। मैक्सिला बोन कहाँ पर होती है, ये वाला जो जबड़ा है इसमें मैक्सिला बोन देखने को मिलती है। तो ये तो हो गई आपके जॉ बोन, इसको क्या कहते हैं, जॉ बोन भी कहते हैं, इसको जॉ बोन भी कहा जाता है, जबड़े में देखने को मिलती है, ठीक है। इसको आप लिख लीजिए जबड़ा बोन, ठीक है। ये हो गई। पटेला बोन कहाँ पर होती है, पटेला आपके कहाँ देखने को मिलती है, तो देखिए पटेला बोन आप पैर में पढ़ते हो ना, कहाँ पर पढ़ते हैं? पटेला क्या होती है? घुटने वाली जो हड्डी होती है, ये आपके लोअर लिम्स में देखने को मिलती है। और ये आप सीधे सीधे लिख लीजिए, पैर में देखने को मिलती है। पैर में आपकी जो हड्डी होती है, ये बीच वाला जो घुटना होता है, इसी की बोन को पटेला बोन कहते हैं। कार्पल बोन कहाँ पर देखने को मिलती है? कार्पल एंड मेटाकार्पल। एक होती है टॉर्सल्स एंड मेटाटॉर्सल्स और दूसरी होती है कार्पल एंड मेटाकार्पल। तो कार्पल वाली जो ये आपकी उंगलियों की हड्डियां होती हैं, ये कार्पल होती हैं, ठीक है। उंगलियों की जो हड्डियां होती हैं इनको कार्पल कहा जाता है। तो ये आपके हैंड में देखने को मिलती हैं, हाथ में हो गई, ठीक है। और अल्ना, रेडियस और अल्ना मैंने बताया कि ये यहाँ पर दो बोन होती हैं, यहाँ पर दो बोन होती हैं, एक रेडियस होती है और एक अल्ना होती है। तो इसी ये भी बोन कहाँ पर होती है? हैंड में होती है, आपके हाथ में होती है। तो देखिए कितनी आसानी से आपने हल कर लिया है ना। अब इनके हिंदी नाम अगर आप रटने जाओगे तो ये सब नाम आप रटते रहो, लेकिन अब आपको ये इंग्लिश नाम पता है तो आप फटाफट से लगा लोगे कि कहाँ कौन सी बोन देखने को मिलती है। इसमें आइए अब देखते हैं कि कौन कौन से ऑप्शन राइट मैच कर रहे हैं, ठीक है। आइए मैच कर लेते हैं। पहला दिया है मैक्सिला बोन के लिए जबड़ा बोन बिल्कुल सही है, पटेला बोन पैर में ये भी सही है, कार्पल बोन हैंड में होता है ना कि गर्दन में। गर्दन में कौन सी कार्पल बोन होती है भाई? कार्पल बोन हाथ की है, हाथ की जो उंगलियां हैं आपकी, इनकी बोन्स कहलाती हैं, और ये अल्ना बोन भी हाथ में होती है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर इनकरेक्ट है, ठीक है। मणिबंध कहाँ पर होती है? इसको कार्पल बोन कहा जाता है और ये हाथ में होती है। आपके हैंड की जो कार्पल बोन है इसको क्या कहते हैं, ये कौन सी बोन कहलाती है? तो ये ध्यान रखेंगे, this is called as carpal bone, जो कि आपकी उंगलियों की हड्डियां होती हैं। तो इसको मणिबंध, गर्दन की कौन सी हड्डी होती है? ये हायोड बोन कहलाती है, ठीक है। कौन सी बोन होती है? ये हायोड बोन कहलाती है, तो ध्यान रखेंगे। चलिए, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर एकदम करेक्ट आंसर, ठीक। ये नोट कर लीजिए, जो इंग्लिश फॉर्म है इनके, ये नोट कर लीजिएगा आप। आगे बढ़े, ये नोट कर लीजिएगा। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? चलिए, अभी हमने बताया longest bone, smallest bone, hardest substance, ये सारी की सारी चीजें मैंने बता दी। वही क्वेश्चन पूछा है, ह्यूमरस बोन्स जिसको प्रगंडिका बोलते हैं, ह्यूमरस बोन कहाँ पर होती है? चलो बताओ, ह्यूमरस बोन कहाँ पर होती है, फीमर कहाँ पर होती है, मैलियस कहाँ होती है और स्टेपीज कहाँ होती है? एग्जाम इसका आंसर है स्टेपीज, जो कि क्या होती है, ये ईयर ऑसिकल होती है। क्या होती है? ईयर ऑसिकल।
ईयर ऑसिकल जो कान की हड्डियां होती हैं, छह होती हैं टोटल दोनों कान में, ठीक है, सिक्स होती हैं, सिक्स इन नंबर देखने को मिलती हैं। मैलस, इनकस और स्टेपीज, ये हड्डियां कौन कौन सी होती हैं? मैलस, इनकस और स्टेपीज। तो स्टेपीज जो हड्डी होती है वो smallest bone of the human body कहलाती है। ह्यूमन बॉडी में, हमारे शरीर में सबसे छोटी जो बोन होती है वो स्टेपीज होती है। मैलियस भी क्या है, ये भी क्या है, एक ईयर ऑसिकल है, कान में ही है। फीमर आपको पता है ये क्या है, लॉन्गेस्ट बोन है, longest bone of human body. और ह्यूमरस क्या होती है, ह्यूमरस ये वाली जो हड्डी होती है आपकी, ये ह्यूमरस बोन कहलाती है। क्लियर, चलिए बढ़े आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? अगेन वही क्वेश्चन है, कूल्हे की हड्डी, पसली, स्टेपीज अस्थि या फिर अग्रबाहु अस्थि। हिंदी में दिया है लेकिन आपको पता है ये कौन सी बोन होती है, ये है स्टेपीज बोन जो कि ईयर ऑसिकल्स में देखने को मिलती है। कूल्हे की हड्डी को पेल्विक बोन कहते हैं, है ना, कमर वाली जो हड्डी होती है। पसलियां कौन सी होती हैं आपकी, और अग्रबाहु अस्थि ये वाली ह्यूमरस बोन इनमें नहीं आती। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है, तो ये है स्टेपीज। क्लियर, कौन सी है, ये कहलाती है स्टेपीज। सबसे बड़ी आपको बताया कि सबसे बड़ी कौन सी होती है, सबसे बड़ी हड्डी होती है वो आपकी जांघ की फीमर हड्डी होती है। अच्छा एक चीज और आती है, लॉन्गेस्ट आपने जान लिया, इसको क्या है, लॉन्गेस्ट बोन, लॉन्गेस्ट बोन हो गया, स्मॉलेस्ट बोन हो गया, और एक होती है हार्डेस्ट बोन, या फिर इसको हार्डेस्ट नहीं स्ट्रॉन्गेस्ट कह लीजिए, strong, strongest bone of human body. ये तीनों स्मॉलेस्ट, लॉन्गेस्ट और स्ट्रॉन्गेस्ट, ये तीनों आपको पता होनी चाहिए। लॉन्गेस्ट में जैसा कि आपको पता है ये कौन सी है, ये है फीमर बोन, जिसको आप क्या कहते हो, जांघ की हड्डी, ठीक है, फीमर बोन हो गया जिसको थाई बोन बोलते हैं, जांघ की हड्डी। स्मॉलेस्ट बोन कौन सी है, ये स्टेपीज है, स्टेपीज बोन जो कि ईयर ऑसिकल्स में आती है। और स्ट्रॉन्गेस्ट बोन कौन सी है ये भी ध्यान रखेंगे, स्ट्रॉन्गेस्ट बोन भी पूछा जाता है, आपकी बॉडी में सबसे स्ट्रॉन्ग बोन कौन सी होती है, तो स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्गेस्ट बोन जो होती है वो आपकी जबड़े की हड्डी होती है, ये वाली हड्डी, ठीक है, इसको मैक्सिला बोन बोलते हैं, तो ये भी ध्यान रखेंगे, इसको लिख लीजिए मैक्सिला बोन, जिसको क्या कहते हैं, इसको कहा जाता है, हिंदी में भी मैं लिख दे रही हूँ, इसको कहते हैं जबड़े की हड्डी, ठीक है, जबड़े की हड्डी हो गई, ये क्या है, कान की हड्डी है, कान में देखने को मिलती है, और फीमर ये पैर की हड्डी, जांघ बोलते हैं इसको। चलिए इसको सीधा सीधा आप लिख लीजिए, जांघ, है ना। तो ये आप नोट कर लीजिएगा, लॉन्गेस्ट, स्मॉलेस्ट एंड स्ट्रॉन्गेस्ट ये भी पूछा जाता है। इसमें कंफ्यूजन होता है क्योंकि स्ट्रॉन्गेस्ट और लॉन्गेस्ट आप एक ही लगा के चले आते हो। तो लॉन्गेस्ट बोन फीमर होती है और स्ट्रॉन्गेस्ट बोन, सबसे स्ट्रॉन्ग बोन कौन सी होती है वो आपकी बॉडी में ये मैक्सिला बोन होती है। एक चीज और याद रखेंगे, हमारी पूरी बॉडी में एक ऐसी बोन होती है जो मूवेबल बोन होती है, ये भी नोट कर लीजिए। पूरी ह्यूमन बॉडी में movable movable bone of human body. देखिए ये सारे क्वेश्चन बेटा पूछे जाते हैं, इसीलिए मैं डिस्कस कर रही हूँ। ह्यूमन बॉडी ये कौन सी है, तो ये भी आपकी जॉ बोन के अंतर्गत ही आती है, जबड़े वाली बोन में होती है, और इस बोन को कहा जाता है मैंडिबल बोन। ठीक है, ये कौन सी बोन है, एकमात्र ऐसी हड्डी जिसको आप मूव कर पाते हो। आपके शरीर की एकमात्र ऐसी हड्डी जिसको क्या करते हैं, जिसको मूव कर पाते हैं, ये कौन सी है, तो इसको कहते हैं मैंडिबल बोन। ये वाली नीचे वाली जो हड्डी होती है ना, ये वाली आगे वाली जो जो, जो ये ठुड्डी कहलाती है आपकी, तो इसको आप इधर उधर कर पाते हो ना, तो ये ओनली that bone जिसको आप मूव कर पाते हो, इसीलिए इसको movable bone of human body बोला जाता है। ये सारे पॉइंट नोट कर लीजिएगा, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए RRB जेई में पूछा हुआ क्वेश्चन है, that means की बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो ये नोट कर लीजिए। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मानव शरीर के किस भाग में सबसे छोटी हड्डी होती है? सबसे छोटी हड्डी कहाँ पर आपने पढ़ी? ईयर ऑसिकल्स में पढ़ते हैं, ये कान में आपके देखने को मिलती है। कहाँ पर? ईयर ऑसिकल्स कहलाती हैं, ये ईयर ऑसिकल्स कहलाती हैं। नाम क्या है सबसे छोटी बोन का? तो ये है स्टेपीज, है ना। कौन सी बोन है ये? स्टेपीज कहलाती है। ईयर ऑसिकल्स कान में देखने को मिलती है। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? अगेन वही क्वेश्चन है, स्टेपीज है, ठीक है। Stapes smallest bone of human body. मानव शरीर में उनतीस हड्डियां होती हैं, सॉरी मानव सिर में उनतीस हड्डियां होती हैं, इनमें से कौन सा वर्गीकरण सही है? देखिए अभी जो मैं बता रही थी एक्सियल स्केलेटन और एपेंडिकुलर स्केलेटन। एपेंडिकुलर स्केलेटन में आप पढ़ते हो 120 बोन्स होती हैं लिम्स में, ठीक है। ये हाथ की हड्डियां और पैर की हड्डियां वो कितनी होती है? एक हाथ में साठ, सॉरी एक हाथ में तीस हड्डियां होती हैं और दूसरे हाथ में भी तीस, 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 साठ हो गई हाथ की हड्डियां, और साठ ऐसे ही पैर में भी हड्डियां होती हैं। तो साठ साठ कितने हो गए? 120, जो कि आपके एपेंडिकुलर स्केलेटन सिस्टम का पार्ट होता है। दूसरा आता है आपका एक्सियल स्केलेटन सिस्टम जिसमें आपकी स्कल आती है, उसके बाद आपका वर्टिब्रल कॉलम आता है जिसमें तैंतीस बोन होती हैं, है ना? और उसके बाद आपका क्या आता है, उसके बाद आपका रिब्स आती है। रिब्स में आप पढ़ते हो ट्वेल्व बोन्स होती हैं और एक स्टर्नम बोन होती है जिसको चेस्ट बोन कहते हैं, तो वो आती हैं। अब स्केलेटन सिस्टम में आपका जो ह्यूमन स्कल है, स्कल में आपको बताना है स्कल में कितने पार्ट में डिवाइड होता है और कौन कौन सी हड्डियां होती हैं इसमें। चलिए स्कल बोन में आपको बताना है कौन कौन सी हड्डियां होती हैं। तो देखिए स्कल में मैंने आपको बताया 29 है, 29 होती हैं, ठीक है, 29 बोन्स होती हैं। इसको थोड़ा सा हम क्या करेंगे, डिस्क्राइब करके लिखेंगे क्योंकि क्वेश्चन देखिए पूछा है। स्कल में टोटल 29 बोन्स हो गई, ठीक है। अब इन 29 बोन्स में आपको बतानी है कि कितनी क्रेनियल क्रेनियल बोन्स होती हैं, कितनी फेशियल बोन होती हैं, आपके फेस पे कितनी हड्डियां होती हैं, कितनी ईयर ऑसिकल्स होती हैं जो कि मैंने बताया, और एक बोन होती है जिसको हायोड बोन बोलते हैं, वो गले गले की हड्डी, ठीक है। तो आइए इसको देखते हैं। सबसे पहले ऑप्शन पढ़ लेते हैं। माथा में दिया है आठ हड्डियां होती हैं, चेहरा चौदह, कान फोर और कंठी कास्थि तीन हड्डियां, ठीक है। बी ऑप्शन माथा एट, चेहरा फोर्टीन, कान सिक्स, कंठी कास्थि वन। माथा माथा एट, चेहरे में ट्वेल्व, कान में सिक्स और कंठी कास्थि में तीन हड्डियां। ये ऑप्शन दिए हैं आपको। तो हम क्या करते हैं, इनको हम एक एक करके नोट कर लेते हैं किसमें कौन सी हड्डियां देखने को मिलती हैं। आइए सबसे पहले बात करेंगे हमारी जो स्कल बोन होती है, जिनको क्रेनियल क्रेनियल बोन बोलते हैं, ऊपर वाला जो स्कल है आपका, ये जिसको खोपड़ी बोलते हैं, इसमें कितनी बोन होती है, ठीक है। तो स्कल को यहाँ पर अब नाम लिख लीजिए। सबसे पहले बातें बात करेंगे क्रेनियल क्रेनियल बोन की, ठीक है। उसके बाद आती है फेशियल बोन, इसकी हिंदी में बता दूंगी अभी, ठीक है। इसको पहले नोट कर लेते हैं। फेशियल बोन हो गई, उसके बाद क्या होती है, ईयर ऑसिकल्स, ईयर ऑसिकल, और लास्ट में आपकी आती है एक हायोड बोन, ठीक है। तो ये एक हायोड हायोड बोन होती है, ये सिंगल नंबर में होती है। अब चलिए इनके नंबर हम लिख लेते हैं। क्रेनियल नर्व कितनी हो, सॉरी क्रेनियल बोन्स कितनी होती है, एट होती हैं, जो आपकी खोपड़ी की हड्डी होती है। बाहर वाला ऊपर वाला जो पार्ट होता है इसमें कितनी हड्डियां होती हैं, इसमें होती हैं आठ हड्डियां। कौन कौन सी होती हैं वो भी अभी बताती हूँ मैं। फेशियल बोन कितनी होती है, ये चौदह होती है। आपके फेस पे जो सामने वाला फेस है, ये वाला, ठीक है, ये वाला फेस, इसमें कितनी हड्डियां होती है, इसमें फोर्टीन्थ बोन होती है। ईयर ऑसिकल्स मैंने कितना बताया, सिक्स बताया। एक कान में तीन हड्डियां होती हैं, दोनों कान को मिला के छह हड्डियां हो गई। मेलस, इनकस और स्टेपीज ये हो गई, ठीक है। और हायोड बोन कितनी होती है, ये एक होती है। अब काउंट करिए कितनी हुई, ये कितनी हो गई? तो ये टोटल कितनी हो गई? ये टोटल 29 हो गई ना। वैसे अगर हायोड बोन को आप छोड़ देते हैं तो 28 काउंट की जाती हैं, लेकिन हायोड बोन के साथ ये 29 काउंट होती हैं। अब चलिए इनको क्या करते हैं हम एक एक करके पहले जो हमारी कपाल हड्डियां हैं जिनको क्रेनियल क्रेनियल बोन कहा जाता है, माथा वाली हड्डियां। माथा का मतलब होता है ये नहीं है, इसको माथा बोलते हैं ना, माथा इसको नहीं बोलते, पूरा ये जो स्कल होता है ऊपर वाला पार्ट इसको बोलते हैं, इसको कपाल हड्डियां कहते हैं, ठीक है। इसके हिंदी नाम भी कपाल हड्डी, सॉरी क्रेनियल बोन्स को कहते हैं कपाल हड्डियां, फेशियल बोन को क्या कहते हैं, चेहरे वाली हड्डियां, ईयर ऑस्कर्स आपको पता है कान की हड्डियां, और एक कंठिकास्थि कहलाती है जिसको हायोड बोन बोलते हैं। तो चलिए क्रेनियल बोन्स की और फेशियल बोन्स की भी बात कर लेते हैं। क्रेनियल बोन में आपको पता है क्रेनियल बोन्स ये कितनी बताई मैंने, एट बताई ना। अब एट में कौन कौन सी होती हैं इनको एक एक करके देखेंगे। कुछ तो पेयर में होती हैं और कुछ अनपेयर होती हैं। सबसे पहले ऑसिपिटल बोन होती है, आइए इसको नोट कर लेते हैं। एक होती है ऑसिपिटल, ठीक है, उसके बाद ऑसिपिटल हो गया, ऑसिपिटल के बाद पैराइटल होती है, पैराइटल होती है, टेम्पोरल होती है, ठीक है, फ्रंटल बोन होती है। Occipital, parietal, temporal, frontal and एक स्फिनॉइड बोन होती है। ये तीन हो, चार हो गई और एक क्या होती है, इसको यहाँ पे लिख लीजिए स्फिनॉइड, ठीक है। अब इसमें नंबर लिख लीजिए कितनी कितनी बोन होती हैं। स्फिनॉइड एक होती है, पैरा ऑसिपिटल कितनी होती हैं, दो होती हैं, पैराइटल भी दो होती हैं, टेम्पोरल बोन कितनी होती है, टेम्पोरल भी सॉरी ऑसिपिटल एक हो गई, पैराइटल हो गई, टेम्पोरल दो होती हैं, ऑसिपिटल एक मिनट, स्फेनॉइड एक होती है, ऑसिपिटल कितनी होती है, तो ऑसिपिटल एक होती है, ठीक है, ये भी एक होती है, पैराइटल दो होती हैं, टेम्पोरल दो होती हैं और फ्रंटल एक बोन होती है। दो दो चार दो छह एक सात। ऑसिपिटल एक हो गई, पैराइटल दो हो गई, टेम्पोरल दो हो गई, फ्रंटल एक हो गई, एक एथमॉइड बोन होती है और एक स्फेनॉइड होती है। स्फेनॉइड हो गई ना, स्फेनॉइड और एथिमॉइड बोन भी एक होती है, तो इसको भी आप कहीं नोट कर लीजिए, ये एथेमॉइड हो जाएगी।
यहाँ पर जगह नहीं है, इसको एक काम करते हैं हम लोग, इसको अलग से नोट कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, यहाँ पर जगह नहीं है और हम इसको अलग से नोट कर लेंगे तो चीजें क्लियर रहेंगी, ठीक है। चलिए स्कल बोन हम देखते हैं। स्कल में टोटल कितनी बोन हमने देखी, टोटल 29 बोन देखी। अब स्कल में सबसे पहले क्या आती है, क्रेनियल बोन आती है, क्रेनियल बोन, क्रेनियल बोन, उसके बाद क्या आती है, फेशियल बोन, उसके बाद आती है ईयर ऑसिकल, और एक आती है हायोड बोन, ठीक है। ये नंबर हो गए चार पार्ट में पूरी की पूरी हमारी जो स्कल है, पूरा जो गर्दन वाला पार्ट है, ये चार पार्ट में डिवाइड होता है। क्रेनियल बोन कितनी होती है, एट इन नंबर होती है, फेशियल बोन फोर्टीन इन नंबर होती है, ईयर ऑसिकल सिक्स होती हैं, और हायोड बोन कितनी होती है, ये सिंगल होती है। टोटल 29 बोन हो गई, ठीक है, काउंट कर लीजिए टोटल कितनी हो गई, 29 बोन हो गई। अब इन क्रेनियल नर्व में हम देखते हैं क्रेनियल में कौन कौन सी होती हैं। तो देखिए क्रेनियल में अगेन ये क्या होती हैं, कितने पार्ट में डिवाइड होती हैं, देखिए इनको। क्रेनियल अगेन कितने पार्ट में डिवाइड होती हैं, तो ये क्या है, तो ये देखिए सबसे पहले आती है फ्रंटल बोन। कौन सी हड्डी कहाँ पर होती है ये भी मैं बताती जाऊंगी। फ्रंटल हो गई, ऑसिपिटल होती है, ऑसिपिटल बोन हो गई, उसके बाद क्या है, टेम्पोरल बोन, टेम्पोरल बोन हो गई, ठीक है। फ्रंटल हो गई, ऑसिपिटल हो गई, टेम्पोरल हो गई, उसके बाद आती है parietal bone, parietal bone, frontal, occipital, temporal, parietal, उसके बाद एथेमॉइड और स्फेनॉइड, ठीक है, ये एथेमॉइड और स्फेनॉइड, ये बोन्स क्या हैं आपकी स्कल में देखने को मिलती हैं। अब इनके नंबर नोट कर लीजिए। फ्रंटल बोन कितनी होती हैं, फ्रंटल बोन देखिए कितनी होती हैं, इसमें बताएंगे कितनी फ्रंटल बोन होती है, कितनी ऑसिपिटल बोन होती है, कितनी टेम्पोरल होती है, कितनी पेराइटल होती हैं और कितनी एथमॉइड होती हैं, कितनी स्फेनॉइड होती हैं। एक मिनट।
चलिए फ्रंटल बोन कितनी होती है? तो फ्रंटल देखिए, फ्रंटल जो, जो ये बोन कहलाती है, ये वाली माथे वाली हड्डी आपकी, ठीक है, ये वाली बोन क्या कहलाती है, सामने जो माथा होता है इसको कहते हैं फ्रंटल बोन, और ये एक होती है नंबर में, क्लियर। उसके बाद ऑसिपिटल बोन होती है। ऑसिपिटल बोन कितनी होती है? ये भी सिंगल होती है। ऑसिपिटल बोन कहाँ पर होती है? यहाँ पर पीछे होती है, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद टेम्पोरल बोन ये दो होती है नंबर में, ये साइड वाली कान के ऊपर जो हड्डियां होती हैं दो होती हैं नंबर में, टेम्पोरल बोन कहलाती हैं। पैराइटल कितनी होती हैं ये भी ध्यान रखेंगे, पैराइटल दो होती हैं नंबर में, और ये का, ये कान वाली क्या है, यहाँ पर टेम्पोरल बोन हो गई, उसके ऊपर यहाँ पर दो हड्डियां होती हैं, इनको पैराइटल बोन कहते हैं। इथेमॉइड बोन कौन सी होती है, तो ये एक होती है नंबर में ये, और एक स्फेनॉइड होती है। ये क्या है, एक यहाँ पे होती है ऊपर वाली हड्डी, ठीक है, यहाँ पे, और एक यहाँ पे गर्दन के पीछे, ये मतलब यहाँ पे। तो ये टोटल कितनी हो गई, टोटल एट हड्डियां हो गई है ना, कितनी हो गई total eight in number, one two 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 four six और सिक्स टू एट हो गई टोटल एट हड्डियां। तो ये नोट कर लीजिएगा, क्रेनियल बोन जिसको कपाल अस्थियां, कपाल अस्थि कहलाती हैं, क्लियर, क्या कहलाती हैं इनको, कपाल हड्डियां कहते हैं। ये सारी की सारी नोट कर लीजिए, क्योंकि ये क्या है आपको आपको ये नोट कर लेना है, और ये पूछा भी जाता है बेटा, इसीलिए मैंने बता दिया, ये पूछा भी जाता है, ऐसा नहीं है कि पूछा नहीं जाता है। अभी कुछ बच्चे कहेंगे कि मैम इतना डिटेल्स में आप पढ़ा रहे हो, इतना डिटेल्स में नहीं पूछता है, पूछता है बेटा, इसीलिए बताया जा रहा है, ठीक है। तो नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए, ठीक है। चलिए ध्यान रखिएगा कौन कौन सी बोन कहाँ पर होती है। देखिए फ्रंटल बोन कहाँ पर होती है, फ्रंटल बोन ये जो आपके माथे वाली हड्डी, ये वाली सीधे सीधे यहाँ पर गोली मारो तो यहाँ पर लगती है ना सीधे, ये फ्रंटल बोन होती है। उसके बाद जो आपकी टेम्पोरल बोन होती है ये कान यहाँ पर। अब जब डॉक्टर क्या होते हैं, जो न्यूरो न्यूरो सर्जन होते हैं, तो जहां पर जिस जिस जगह मान लीजिए चोट इधर लगी है, इधर लगी, इधर लगी है, तो ये स्कल को खोलते हैं पर पूरा, उसके बाद देखते हैं, मान लो जो न्यूरो सर्जन होते हैं जो दिमाग का ऑपरेशन करते हैं, ब्रेन का ऑपरेशन करते हैं, तो इन हड्डियों को और इन हड्डियां जो ये हड्डियां जुड़ी रहती हैं उनको सूचर बोलते हैं। ये आपस में ये ऐसे जॉइंट्स से जुड़ी रहती हैं जिनको सूचर बोलते हैं, ठीक है। तो वो खोल के क्या करते हैं उसको, जैसे आप कहते हैं ना दिमाग का पेंच है, तो वो पेंच ही होते हैं, वो सूचर कहलाते हैं, उनसे जुड़े हुए होते हैं। पेंच वास्तव में वैसे वाले नहीं जो आप सोच रहे हो, वो वाले पेंच नहीं, कहेंगे अभी हम लाते हैं और वो कसते हैं पेंच, वो वाला मेरे दिमाग का क्या है, पेंच ढीला हो गया है इनका। तो पेंच ढीला का मतलब कि वो सूचर होते हैं जिससे ये हड्डियां आपस में जुड़ी हुई होती हैं। फ्रंटल बोन हो गई, टेम्पोरल बोन हो गई, पेराइटल बोन हो गई। उसके बाद क्या है, Frontal, temporal, parietal, occipital bone हो गई, इथेमॉइड और स्फेनॉइड। ये बोन्स होती हैं जो आपकी स्कल में कहाँ पर होती हैं, ये टोटल बोन्स सिक्स, एट होती हैं और ये ऊपर वाले पार्ट पे होती हैं, ऊपर वाले पार्ट पे, स्कल वाले पार्ट पे। क्लियर, ये नोट कर लीजिए। अब चलिए दूसरे पे आते हैं। अब आते हैं हम फेशियल बोन पे, ठीक है, इनको भी नोट कर लेते हैं। दूसरा है हमारा फेशियल बोन। फेशियल बोन जिनको क्या कहते हैं, चेहरे की हड्डियां कहते हैं। कितनी होती हैं इन नंबर में? फोर्टीन होती हैं, चौदह होती हैं नंबर में। अब चौदह कौन कौन सी होती हैं, आइए इनको भी देख लेते हैं। सबसे पहले शुरुआत करेंगे नेजल बोन से। इनको चौदह बोन होती हैं, कौन कौन सी होती हैं तो देखिए नेजल बोन हो गई, ठीक है। उसके बाद क्या होती हैं, नेजल बोन, टर्बा, टर्बाइनल, टर्बाइनल बोन हो गई। देन आती है फिर क्या, लैक्राइमल बोन, लैक्राइमल बोन। उसके बाद आती है वोमर बोन, इसको बोलते हैं वोमर बोन, ठीक है। उसके बाद मैक्सिला, मैक्सिला के बाद क्या हो गई, nasal, turbinal, lacrimal, vomer, maxilla. एक होती है जाइगोमेटिक, ये होती है जाइ जाइगोमेटिक बोन, ठीक है, जाइगोमेटिक हो गई। और क्या बची, जाइगोमेटिक हो गई। अब बची पहले पैलेटाइन और मैंडिबल बोन। और कौन सी बची, पैलेटाइन एंड मैंडिबल बोन, ठीक है। अब इनके नंबर लिख लीजिए कौन सी कितनी बोन होती हैं। तो देखिए नेजल बोन जो नाक की बोन होती है ये दो होती है नंबर में, टर्ब ये दो हो गई। टर्बाइनल कितनी होती है, ये भी दो होती हैं। लैक्रिमल कितनी होती हैं, लैक्रिमल लैक्राइमल कितनी होती है, ये दो होती हैं। वोमर कितनी होती है, एक होती है। मैक्सिला कितनी होती है, एक होती है, सॉरी मैक्सिला कितनी होती है, दो होती हैं। मैक्सिला कितनी होती हैं, दो होती हैं। जाइगोमेटिक भी दो होती हैं, पैलेटाइन भी दो होती हैं और मैंडिबल एक होती है, ठीक है। मैंडिबल और वोमर एक एक होती हैं, बाकी सारी दो दो होती हैं।
तो ये कितनी हो गई? टोटल फोर्टीन्थ बोन हो गई। अब आइए इसमें समझते हैं कौन सी बोन कहाँ पर होती है। फेशियल बोन जिनको क्या कहती हैं, जिनको बोलते हैं चेहरे की हड्डियां, चेहरे की हड्डियां, ठीक है। अब आपकी चेहरे की हड्डियां टूटेंगी तो आपको पता रहेगा कि कौन सी बोन डैमेज हुई है, है ना। तो देखिए नेजल बोन कौन सी होती है, नाक के दोनों तरफ यहाँ पे बोन होती है, यहाँ पे टच करेंगे, अभी प्रैक्टिकल करके भी देख सकते हैं, तोड़ के नहीं, बस ऐसे टच करके। यहाँ पर जो टच करेंगे तो ये दो दो बोन होते हैं, इनको नेजल बोन कहते हैं। दो बोन हो गई। टर्बा टर्ब सॉरी टर्बिना, ये दूसरी बोन होती है टर्बाइनल। ये टर्बाइनल बोन कहाँ पर होती है? यहाँ पर आगे, ठीक है, ये टर्बाइनल बोन होते हैं। लैक्रिमल बोन आंखों के ऊपर यहाँ पर, मतलब ये वाली हड्डी तो आपकी फ्रंटल बोन हो गई, यहाँ पर जुड़ी होती है आंखों के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर ये कौन सी हड्डी होती है? लैक्राइमल बोन होती है। वोमर बोन होती है, एक सिंगल बोन होती है जो ये बीच में जुड़ी हुई होती है, इसको वोमर बोलते हैं। मैक्सिला क्या होती है? दो बोन होती है, ये दोनों जबड़े होते हैं, ठीक है, दोनों साइड जबड़ों में जुड़ी हुई हड्डी होती है। जाइगोमेटिक ये भी दो होती हैं, ये यहाँ पर, ये जो साइड वाला फेस है, ठीक है, यहाँ पर होती हैं। पैलेटाइनल और मैंडिबल, मैंडिबल कहाँ होती है? मैंडिबल ये नीचे होती है, ठुड्डी वाली, ठीक है, और पैलेटाइनल भी यहाँ ये कान के पास होती है, ठीक है। तो ये ऐसे पूरे हड्डियां क्या होती हैं आपके फेस पे, फोर्टीन्थ हड्डियां होती हैं। ये कितनी हो गई टोटल, कितनी है? फोर्टीन्थ, काउंट कर लीजिए। तो ये नाम याद रखेंगे। उसके बाद आपको मैंने बता दिया। अब यहाँ पर और क्या बचा था हमारा, ईयर ऑसिकल्स कितनी थी? सिक्स इन नंबर में थी। सिक्स मतलब कि एक कान में तीन हड्डियां होती हैं, तीन हड्डियां एक कान में, दोनों कान को लेके छह हड्डियां हो गई। मैलस, इनकस और स्टेपीज, ये नाम है। स्टेपीज सबसे छोटी हड्डी होती है, मैलस, इनकस दो हड्डियां और होती हैं कान में, ठीक है, और हायोड बोन एक होती है। तो ये ट्वेंटी नाइन हड्डियां हो गई आपके स्कल में। क्लियर? तो ये नोट कर लीजिए बेटा, ये सारे के सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। थोड़ा सा डिटेल्स है, I know. अभी कुछ लोग कमेंट करेंगे कि मैम इतना डिटेल्स में तो नहीं पूछता है, आप क्यों पढ़ा रहे हो? अरे पढ़ लो बेटा, थोड़ा ज्यादा पढ़ लोगे तो नुकसान नहीं करेगा, है ना। चलिए, तो ये नोट कर लीजिएगा, ये नोट कर लेंगे तो आपके लिए बेनिफिशियल ही रहेगा। और सबसे बड़ी बात है, ये ह्यूमन बॉडी आपकी बॉडी से रिलेटेड है बेटा, पढ़ लोगे तो आपको पता रहेगा, अच्छा ये हड्डी अगर टूटी है। अब मान लीजिए क्या क्या होता है, कई बार आप लोग रिपोर्ट देखते हो ना, किसी की रिपोर्ट आई तो मान लीजिए किसी का एक्सीडेंट हो गया तो आप पढ़ पढ़ोगे, भाई स्टूडेंट हो और खासकर biology पढ़े हो तो आपको पता होगा कि अच्छा वहां पे लिखा रहता है रिपोर्ट में कि टेम्पोरल बोन डैमेज है, है ना, ऑसिपिटल बोन डैमेज है, पैराइटल बोन डैमेज है। तो उसके बाद आपको पता चलेगा, तब याद आएगा कि अच्छा लवी मैम ने पढ़ाया था, है ना, यही वाली बोन टूटी है।
क्लियर? इनको नोट कर लीजिए, ये फेशियल बोन भी फोर्टीन है, उनको नोट कर लीजिए, और ये आपकी स्कल बोन है एट, इनको नोट कर लीजिए, एट में ये बोन आती है। आगे मैंने बता दिया ईयर ऑस्किल्स कितनी हो गई, सिक्स हो गई, और हायोड बोन एक हो गई, ठीक। चलिए अब आते हैं हमारे यहाँ पर क्वेश्चन में कितनी बोन थी, ट्वेंटी नाइन थी, ट्वेंटी नाइन में ये बोन आती है। अब यहाँ पर क्या है देखिए, माथे में आठ हड्डियां हैं, ठीक है, चेहरे पे कितनी हड्डियां हैं, फोर्टीन्थ हैं, कान में कितनी है, सिक्स है, और कंठ कंठिकास्थि क्या है, ये कितनी हड्डी है, तो एक हड्डी है। क्लियर? अब कितनी आसानी से आपने क्वेश्चन हल कर लिया है ना। अगर पता है कि इतनी बोन होती है स्कल में तो बड़ी आसानी से मानव शरीर, मानव सिर में कितनी हड्डियां हो गई, ट्वेंटी नाइन हो गई। कपाल हड्डियां जिनको आप क्रेनियल बोन बोलते हो एट हो गई। उसके बाद क्या है, फेशियल बोन जिनको चेहरे की हड्डियां बोलते हैं फोर्टीन हो गई। ईयर ऑसिकल्स कितनी होती हैं, सिक्स होती हैं, और एक सिंगल क्या होती है, हायोड बोन होती है, जो ये यहाँ पर, अच्छा ये हायोड बोन जो होती है, जैसे आपने सुना होगा ना चिड़िया बैठी है, यहाँ पे चिड़िया नहीं होती है, लड़कों में ये ज्यादा दिखाई देती है, लड़कों की ये जो बोन होती है हायोड, जैसे गर्ल्स में ये हम अभी हमारे बोन में देखिए यहाँ पर नहीं आपको पता चल रहा होगा, लेकिन लड़कों में थोड़ी उभरी हुई होती है, वो दिखाई देती है अलग से, ठीक है, तो वो यही हायोड बोन ही होती है, जिसको कहेंगे गले में कौआ बैठा है, है ना, बहुत सुनते आ रहे हैं गले में कौआ बैठा है, चिड़िया बैठी है, वो कौआ और चिड़िया वो यही हायोड बोन थी, ठीक। चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा सूक्ष्म पोषक तत्व थायराइड ग्रंथि के सामा, सामान्य संचलन हेतु आवश्यक है? थायराइड ग्रंथि के संचलन के लिए कौन सा एक पदार्थ है, एक कौन सा पोषक तत्व है जो आवश्यक है? आयोडीन है, पोटेशियम है, आयरन है या फिर कैल्शियम है? चलिए भाई बताएंगे क्या होगा इसके लिए राइट आंसर। इनमें से कौन सा सूक्ष्म पोषक तत्व थायराइड ग्रंथि के सामान्य संचालन हेतु आवश्यक है? बताना है तो आपको पता है ये है आयोडीन। और आयोडीन की कमी से आपने पढ़ा भी है कि अगर आयोडीन की कमी होती है तो ग्वाइटर रोग होता है, जिसको घोंघा रोग बोलते हैं, है ना, गले में सूजन आ जाती है। और ये किसकी वजह से होता है? थायराइड की कमी की वजह से होता है, आयोडीन की कमी की वजह से होता है। चलिए आगे बढ़ेंगे, घेंघा रोग होता है जिसको ग्वाइटर बोलते हैं, है ना। आगे बढ़ेंगे, नवजात बच्चे के शरीर में लगभग कितनी हड्डियां होती हैं? अभी हमने डिस्कस किया एडल्ट में कितनी होती हैं, एडल्ट में 206 पढ़ी हमने, और नवजात शिशु में कितनी होती हैं? 200 हड्डियां, 300 हड्डियां, 275 या फिर 250, लगभग 300 हड्डियां होती हैं, है ना। लगभग कितनी होती हैं एक बच्चे में कितनी होती है? लगभग 300 हड्डियां होती हैं। डिस्कस किया हमने, क्लियर। चलिए बढ़ेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर का कौन सा अंग इलियम, जिसको ये इलियम हो गया, उसके बाद श्रोणी खंड, इस्चियम और प्यूबिस के मेल से बनता है। ये तीनों के तीनों प्यूबिक प्यूबिक बोन कहलाती हैं। चलिए फर्स्ट ऑप्शन जबड़ा बनता है, इससे नितंब अस्थि बनती है, कपाल बनती है या फिर पाद बनता है। ये कौन सा शरीर है, कौन सा अंग है जो ilium, ischium and pubis bone के एक साथ आने से बनता है? चलिए क्या होगा, इलियम, इस्चियम और क्या प्यूबिस बोन, ये इलियम हो गई, उसके बाद क्या है इस्चियम, इस्चियम बोन और एक होती है प्यूबिस बोन, ठीक है। ये तीनों के तीनों मिलकर क्या बनाती हैं, तो ये बनाती हैं, इसमें इसमें इसको कहते हैं नितंब अस्थि। ये क्या करते हैं, ये तीनों के तीनों क्या है, प्यूबिक बोन है, ठीक है। इनको कहते हैं पेल्विक बोन बनाती हैं वैसे ये, इसको कहा जाता है पेल्विक बोन, जो आपकी कमर की हड्डी होती है, ठीक है। कमर, ये कमर वाला जो जॉइंट होता है इसको क्या बोलते हैं, पेल्विक बोन्स कहा जाता है। ये तीन हड्डियों के मिलकर बने बने होते हैं, इलियम, इशियम और प्यूबिस बोन, ठीक। चलिए बढ़े आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मनुष्यों में बौनेपन के लिए निम्नलिखित में से क्या उत्तरदायी है? बौनेपन के लिए जो ग्रोथ क्या है, कम हो जाती है, नहीं हो पाती है प्रॉपर ग्रोथ, उसके लिए कौन सा रिस्पॉन्सिबल है? थायरॉक्सिन है, पीयूष ग्रंथि है, एड्रेनलिन है या फिर अग्न्याशय है। चलिए मनुष्यों में बौनेपन के लिए कौन एक रिस्पॉन्सिबल है? थायरॉक्सिन, पीयूष ग्रंथि, एड्रेनलिन या फिर अग्न्याशय। चलिए तो ध्यान रखेंगे इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है पीयूष ग्रंथि। इसमें से निकलने वाले जो हार्मोन्स है यदि प्रॉपर नहीं निकलते हैं तो उसकी वजह से जो ह्यूमन बॉडी है वो क्या है, प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा, या फिर कह सकते हैं कि अगर डेवलपमेंट नहीं होगा तो ऑब्वियस सी बात है क्या होंगे, अंग छोटे रह जाएंगे, जिसकी वजह से बौनापन होता है। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में कौन सा कशेरुकी वर्ग का नहीं है? कशेरुकी वर्ग इनमें से कौन सा नहीं है? एनेलिडा, साइक्लोस्टोमेटा, मत्स्य वर्ग या फिर सरीसृप। कशेरुकी किसको कहा जाता है हिंदी में, सॉरी इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं? वर्टिब्रेट्स। वर्टिब्रेट्स, वर्टिब्रेट्स में कौन कौन से पढ़ते हो? एक होते हैं वर्टिब्रेट्स और एक होते हैं इनवर्टिब्रेट्स। इनवर्टिब्रेट्स में आप क्या क्या पढ़ते हो? तो देखिए इनवर्टिब्रेट्स में आप पढ़ते हो फाइलम पोरीफेरा से लेके, पढ़ाया मैंने, ये पढ़ाया है रिवीजन के तौर पे एक बार मैं बता दे रही हूँ, ठीक है। तो फाइलम पोरीफेरा से लेके फाइलम इकाइनोडर्मेटा तक आप क्या पढ़ते हो, इनको अकशेरुकी कहते हैं, जिनको इनवर्टिब्रेट्स कहा जाता है। कौन कौन से हो गए? Phylum Porifera, phylum Coelenterata, phylum Ctenophora, phylum Platyhelminthes, phylum Platyhelminthes के बाद एस्केहेलमिन्थीस, उसके बाद एनिलिडा, एनिलिडा के बाद आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा के बाद क्या आता है मोलस्का, मोलस्का के बाद क्या आता है इकाइनोडर्मेटा। तो इकाइनोडर्मेटा तक क्या पढ़ते हो आप, ये सारे के सारे इनको पढ़ते हैं। वैसे एक और आता है हेमिकॉर्डेटा, लेकिन हेमिकॉर्डेटा को पहले क्या किया गया था, पहले कॉर्डेटा में ही शामिल किया गया था, जिनको वर्टिब्रेट्स के अंदर रखा गया था। और कह सकते हैं कि कॉर्डेटा ऐसे ग्रुप हैं जिनको वर्टिब्रेट्स कहते हैं। तो वर्टिब्रेट्स में आपको पता है कि इनमें क्या होता है, वर्टिब्रल कॉलम डेवलप होता है जिसको नोटोकॉर्ड कहते हैं। शुरुआती स्टेज में हेमिकॉर्डेटा को उनमें ही रखा गया था, लेकिन फिर उनको अलग किया गया, तो वो भी आप काउंट कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि उनमें भी एक्चुअल में नोटोकॉर्ड डेवलप नहीं होता है। तो ये कौन कौन से हो गए, Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata. यहाँ तक आप काउंट करो, यहाँ तक के सारे के सारे जो जीव हैं वो किस में काउंट होते हैं, वो इन वर्टिब्रेट्स में काउंट होते हैं। वर्टिब्रेट्स में फिर कौन कौन से आते हैं, तो वर्टिब्रेट्स में आप पढ़ते हो फिर साइक्लोस्टोमेटा आते हैं, ठीक है। उसके बाद आते हैं जैसे कि जो फिशेस हो गई, पीसेस बोलते हैं, क्लास पीसेस। पीसेस में आप दो कैटेगरी पढ़ते हो, एक तो होती है बोनी फिशेस और दूसरी दूसरी होती है कार्टिलेजिनस फिशेस। बोनी फिशेस ऐसी फिशेस होती हैं जिनका स्केलेटन किसका बना होता है, बोन्स का बना हुआ होता है, जैसे कि रोहू हो गया, कतला हो गया, मंगूर हो गया, ये सारी मछलियां क्या होती हैं, ये बोनी फिशेस होती हैं। मैक्सिमम फ्रेश वाटर होती हैं, फ्रेश वाटर के साथ साथ मराइन वाटर भी होती है। फ्रेश वाटर मतलब कि जो नदियां, तालाब, झील ऐसी जगह पाई जाती हैं और इनको लोग खाते हैं। जो आप लोग अभी आप लोग में से कुछ खाते भी होंगे तो आपको पता होगा, रोहू का नाम सुना होगा, है ना, रोहू मछली, कतला मछली, मंगूर मछली, ये सब मछलियां, इनमें बोन्स होती हैं, बोन देखने को मिलते हैं। जब आप खाते हो तो कांटे निकालते हो ना, कान कांटे क्या होते हैं, बोन्स होती हैं उनके, तो वो क्या कहलाती हैं, वो बोनी फिशेस कहलाती हैं। ऐसी फिशेस जिनका स्केलेटन, स्केलेटन का मतलब उनका कंकाल, उनका शरीर का जो ढांचा है वो किसका बना होता है, वो बोन्स का बना हुआ होता है। ऐसी मछलियों को बोनी फिशेस कहते हैं। दूसरी कैटेगरी होती है, इनको कहते हैं कार्टिलेजिनस फिशेस। ऐसी मछलियां जिनका जिनका शरीर का ढांचा किसका बना होता है, कार्टिलेज का बना हुआ होता है, उपास्थि का बना होता है, तो इन मछलियों को क्या कहते हैं, कार्टिलेजिनस फिशेस होती हैं। मैक्सिमम मेराइन होती हैं, मेराइन का मतलब समुद्र में पाई जाने वाली मछलियां हैं और ये काफी बड़ी होती हैं, शरीर में काफी बड़ी होती हैं, काफी बड़ी आकार की होती हैं और जितनी भी खतरनाक मछलियां हैं वो सारी की सारी क्या होती हैं, कार्टिलेजिनस फिशेस होती हैं। जैसे बड़ी बड़ी जो मछलियां होती हैं, आप सुनते हो टारपीडो, टारपीडो एक ऐसी मछली है जिसको इलेक्ट्रिक रे फिश बोला जाता है और उसकी जो स्टिंग होती है उसमें लगभग ग्यारह हजार वोल्टेज से ज्यादा करंट होता है, तो अगर वो किसी को छू गया तो वो निपट गया, है ना। आल्सो और भी जैसे बाकी जो मछलियां होती हैं, व्हेल मछली, अच्छा ब्लू व्हेल अलग चीज होती है, एक मछली और होती है। कार्टिलेजिनस फिशेस में आप इतना याद रखें जो बड़ी बड़ी मछलियां होती हैं, टारपीडो मछली हो गई, बाकी जो मछलियां होती हैं जो बड़ी आकार की होती हैं, ठीक है, तो वो सारी की सारी कहाँ पर देखने को मिलती हैं, समुद्र में देखने को मिलती हैं। और इन मछलियों का जो बॉडी है वो कार्टिलेज का बना होता है। वेल मछली वैसे मैमल्स में आती है, वेल मछली जो ब्लू व्हेल होती है, ठीक है, बाकी जो बड़ी मछलियां होती हैं वो कार्टिलेजिनस फिशेस में आती हैं। तो फिशेस हो गए, क्लास फिशेस कहलाते हैं। उसके बाद क्लास एम्फीबिया, एम्फीबिया में सारे के सारे ऐसे एनिमल्स आते हैं जैसे कि आप फ्रॉग पढ़ते हो, फ्रॉग सबसे रिलेटेड एग्जाम्पल है, फ्रॉग हो गया, उसके बाद टोड हो गया, तो उस उसकी जो प्रजातियां होती है वो सारे के सारे एम्फीबियंस में पढ़ते हैं। एम्फीबियंस ऐसे पहले प्राणी थे जो समुद्र से निकलकर कहाँ पर आते हैं या वाटर की हैबिटेट से निकलकर कहाँ पर आते हैं, स्थल में आते हैं, है ना। तो एम्फीबियंस ये पहले ऐसे प्राणी थे जो कि एक्वेटिक हैबिटेट से निकलकर टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में आते हैं। That means कि ये जलीय वातावरण से निकलकर किस में आते हैं, ये स्थलीय वातावरण में आते हैं और उसके बाद फिर ये अपने आप को डेवलप करते हैं। लेकिन आपने एम्फीबियंस के बारे में एक चीज और पढ़ी होगी कि जितने भी फ्रॉग हैं उनको जब रिप्रोडक्शन करना है, उनको जब प्रजनन करना है तो फिर से वाटर की आवश्यकता होती है। क्यों? क्योंकि इनका जो लार्वा होता है, टैडपोल लार्वा आपने सुना है, टैडपोल लार्वा कैसा होता है, मछली के जैसा होता है, उसमें गिल्स डेवलप होते हैं। That means कि ये भी दिखाता है कि ये एंसेस्टर्स किसके हैं, मछलियों से ही ये डेवलप होके बने हैं। क्यों? क्योंकि इनकी जो शुरुआती स्टेज होती है, टैडपोल लार्वा जब होता है तो उसमें गिल्स डेवलप होते हैं, गिल्स मछलियों में देखने को मिलते हैं, तो ये बताते हैं कि मछलियों मछलियां इनकी पूर्वज रही हैं, है ना, और ये फिर डेवलप होते हैं। ये हो गए एम्फीबियंस हो गए। एम्फीबियंस फिर फिर आगे डेवलप होके क्या बनाते हैं, रेप्टाइल्स बनाते हैं, जो पूरी तरह से स्थलीय होते हैं। स्थलीय भी होते हैं, कुछ क्या हैं, कुछ जलीय भी होते हैं। तो स्थलीय जैसे आपने सांप सुना होगा, सांप वाटर में भी रहता है, जल में भी रहता है, पानी वाला सांप सुना है ना, पानी वाला सांप हो गया। बाकी बहुत सारे सांप आप देखते हो, सांप हो गई, छिपकली हो गई, ये सारे के सारे जो जानवर हैं सरीसृप में आते हैं, सरीसृप वर्ग जिनको रेप्टाइल्स कहा जाता है। रेप्टाइल्स के बाद आते हैं बर्ड्स। रेप्टाइल्स से आपने पढ़ा है आर्कियोप्टेरिस। आर्कियोप्टेरिस रेप्टाइल्स रेप्टाइल्स जैसा ही था और वो आगे जल चलकर फिर डेवलप होता है, बीच में कड़ी माना जाता है। वो कुछ पक्षी के जैसा था, लेकिन उसमें क्या थी, उसकी जो जीव सॉरी उसकी जो चोंच थी उसमें टूथ देखने को मिले, जीव उसकी जो चोंच थी उसमें क्या थे, उसमें दांत देखने को मिले थे। आर्कियोप्टेरिस को कहा जाता है रेप्टाइल्स एंड बर्ड्स के बीच की कनेक्टिंग लिंक। क्लियर? तो रेप्टाइल्स के बाद फिर कौन से डेवलप होते हैं, तो फिर बर्ड्स डेवलप होते हैं। बर्ड्स जितनी भी चिड़िया हैं, जितने भी पक्षी हैं, वो सारे के सारे फिर डेवलप होते हैं। पक्षी वर्ग के बाद फिर क्या आते हैं, फिर मैमल्स आते हैं, जिनमें आप सारे के सारे मैमल्स को पढ़ते हो, गाय भैंस हो गया, मनुष्य हो गया, ठीक है, कुत्ता बिल्ली, ये सब उसमें पढ़ते हैं। तो ये सारे के सारे जो एनिमल्स हैं, कॉर्डेटा वर्ग के एनिमल्स हैं, इनमें क्या आते हैं, इनमें वर्टिब्रेट्स आते हैं। वर्टिब्रेट्स ऐसे एनिमल्स कहलाते हैं जिनमें वर्टिब्रल कॉलम डेवलप होता है और इनकी पूरी लाइफ स्टेज में कहीं ना कहीं पर, चाहे वो फर्स्ट स्टेज हो, सेकंड हो, थर्ड हो या लास्ट स्टेज, कहीं ना कहीं पर नोटोकॉर्ड अवश्य डेवलप होता है, ठीक है। तो इसमें आपसे पूछा था निम्न में से कौन सा कशेरुकी वर्ग का नहीं है। एनिलिडा आपको पता है, एनिलिडा ये इनवर्टिब्रेट में आता है, ना कि वर्टिब्रेट्स में। साइक्लोस्टोमेटा भी ये क्या है, साइक्लोस्टोमेटा ये कशेरुकी में आते हैं, मत्स्य जिनको फिशेस बोलते हो और सरीसृप ये क्या है, ये तीनों के तीनों क्या है, ये वर्टिब्रेट्स में आते हैं। बाकी एनिलिडा की बात करते हो तो एनिलिडा किस में आता है, अकशेरुकी में आता है। क्लियर, ये किस में आता है, ये अकशेरुकी में आता है। चलिए तो ध्यान रखेंगे, इसमें ध्यान रखेंगे। और एनिलिडा आपको एक चीज और पता होगी, एनिलिडा जिसमें आप केचुआ पढ़ते हो ये कैसे होते हैं, बाइलेटरल सिमेट्री होती है, मतलब कि बाइलेटरल सिमेट्री ह्यूमंस में भी होती है। अगर ये आप इसको क्या करो, ये एनिलिडा ऐसा होता है केचुआ ना, इसको आप बीच से ऐसे कट करोगे तो दो इक्वल पार्ट में डिवाइड होता है, जैसे कि हमारी बॉडी है, हमारी बॉडी ऐसी है, बाइलेटरल सिमेट्री कहलाती है। जब आप अपनी बॉडी को बीच से कट करते हो और दो इक्वल हाफ में वो डिवाइड हो जाती है, बीच से कट करिए दो दो हाफ में डिवाइड होती है, आधा फेस इधर, आधा हाथ इधर, है ना, आधे पैर इधर, तो दो इक्वल हाफ्स में जब बॉडी डिवाइड हो जाएगी तो उसको बाइलेटरल सिमेट्री कहते हैं। एक होती है ऐसी सिमेट्री जिसको आप बीच से एक्सिस से कट करते हो तब वो दो इक्वल हाफ्स में डिवाइड होती है, जो कि जैसे स्टार फिश में देखने को मिलती है, इसको बोलते हैं जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री, ठीक है। तो वो आपको स्टार फिश वगैरह में देखने को मिलती है। और आल्सो ये कैसे होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, तीन जर्म लेयर इसमें देखने को मिलती है, एक्टोडर्म, मेसोडर्म और इंडोडर्म। क्लियर। चलिए तो ये बात हो गई किसकी, कशेरुकी वर्ग के जंतुओं की। इसमें ध्यान रखेंगे साइक्लोस्टोमेटा भी आता है, फिशेस भी आती हैं और सरीसृप भी आते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मनुष्यों में जो मांसपेशियों को हड्डी से जोड़ने वाला ऊतक कहलाता है, मांसपेशियों को किससे जोड़ता है, हड्डी से, कंडरा कहलाता है, तंतु कहलाता है, तंत्रिकाक्ष कहलाता है या फिर उर्विका कहलाता है। कौन सा ऐसा हड्डी है, सॉरी कौन सा ऐसा पार्ट है जो किसको किससे जोड़ता है, तो ये मांसपेशियों को हड्डियों से जोड़ता है, muscles to bone, muscles bone to muscle कर लीजिए, बोन टू मसल, ठीक है, मसल्स को बोन से जोड़ता है, इसको बोलते हैं लिगामेंट। ये क्या कहलाते हैं, लिगामेंट्स होते हैं। अच्छा, बोन टू बोन जोड़ने का काम कौन करता है, चलो ये बताओगे आप, ठीक है। बोन टू बोन कौन जोड़ता है, बोन टू मसल मैंने बता दिया, बोन टू बोन कौन जोड़ता है, बोन टू बोन कौन जोड़ता है? ये कौन सा स्ट्रक्चर कहलाता है? क्वेश्चन मार्क है। सारे के सारे कमेंट करेंगे, हम देखेंगे। Rrb जेई में पूछा हुआ क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ग्रीन पेपर वो भी है ना, हरा पेपर में पूछा हुआ क्वेश्चन था। चलिए, बोन टू बोन कौन जोड़ता है? यहाँ पर जो लिगामेंट है इसको कंडरा कहा जाता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। जो बोन को मसल्स से जोड़ता है उसको लिगामेंट कहते हैं। क्लियर? चलिए आगे बोन टू बोन बताइएगा क्या कहलाता है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो अस्थियां एक दूसरे से किसी अन्य संयोजी ऊतक द्वारा जुड़ी हो सकती हैं जिसे कहा जाता है। अभी जो क्वेश्चन पूछा मैंने, इसको स्नायु कहते हैं। स्नायु का इंग्लिश नाम बताइए। फिर सारे के सारी चीजें अगर हम ही बता देंगे तो आप लोग क्या बताएंगे। अभी क्वेश्चन वही आ गया, अब कह रहे हैं कुछ लोग खुश हो गए होंगे कि मैम आपने जो क्वेश्चन पूछा था वो क्वेश्चन ही आ गया, है ना। तो क्वेश्चन भी इसीलिए पूछा जाता है क्योंकि वो पूछा गया होता है। तो अब यहाँ पर बताएंगे कि स्नायु का इंग्लिश नाम भी बता दीजिए। अब हम नहीं बताएंगे स्नायु का इंग्लिश नाम क्या होता है, बताएंगे। ऐसी चीज जो बोन्स को बोन्स से कनेक्ट करती है इसको क्या कहते हैं? टेंडॉन कहते हैं। क्या कहते हैं? चलो बताना, कमेंट करके बताइएगा क्या होगा। चलिए ऑप्शन ए हो जाएगा, स्नायु बोलते हैं इसको, ठीक है। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पेशियों को हड्डियों से जोड़ता है। पेशियों को हड्डियों से मतलब मसल्स टू बोन कौन जोड़ता है? लिगामेंट जोड़ता है, जिसको कंडरा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कंडरा टेंडो सॉरी एक कंडरा टेंडॉन किससे बनाया जाता है? एक कंडरा टेंडॉन किससे बना बनाया जाता है? केवल कोलेजन फाइबर से, अस्थिर संयोजी ऊतक फाइबर से, स्थिर संयोजी ऊतक फाइबर से, या फिर स्थिर और अस्थिर संयोजी ऊतक फाइबर से, किससे बना हुआ होता है? बताएंगे। एक कंडरा टेंडॉन किससे बनाया जाता है इसको बताएंगे। तो ये एक क्या होते हैं? कोलेजन फाइबर्स होते हैं, उनसे बने होते हैं, कोलेजन फाइबर के बने हुए होते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारे पेशियों में किस अम्ल के कारण पीड़ा होती है? अभी मैंने बताया ये है लैक्टिक एसिड। और ये लैक्टिक एसिड बनता क्यों है? क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन की इनसफिशियंट मात्रा होती है, कमी हो जाती है, जिसकी वजह से पायरुविक एसिड किस में कन्वर्ट हो जाता है? इस ये लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। और इसी की वजह से हमारी जो बॉडी है उसमें क्या होती है? ऐंठन होती है, ठीक है। मांसपेशियों की थकान के संचयन की वजह से होती है। अगेन ये होगा लैक्टिक एसिड। मांसपेशियों में जो थकान होती है वो किसके संचयन की वजह से होती है? ये होती है लैक्टिक एसिड के जमाव के कारण। क्लियर?
चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक औसत वयस्क मनुष्य के कंकाल में हड्डियों की कुल संख्या कितनी होती है? एक औसत, भैया औसत कह लीजिए, ये पूरा कह लीजिए, 206 हड्डियां ही होती हैं, है ना। ह्यूमन एडल्ट में कितनी हड्डियां होती हैं? 206 हड्डियां ही होती हैं। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। में प्रचुर मात्रा में सफेद फाइबर होते हैं। व्हाइट फाइबर्स कहाँ पर होते हैं? स्नायु में होते हैं, सिराओं में होते हैं, उपास्थि में होते हैं या फिर हड्डियों में होते हैं। तो ध्यान रखेंगे ये कहाँ पर होते हैं, ये सिराओं में प्रचुर मात्रा में सफेद फाइबर देखने को मिलते हैं। ठीक है, पैक्ड कोलेजन फाइबर होते हैं कहाँ पर? सिराओं में और व्हाइट कलर के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के शरीर में वर्टिब्रेट निम्न में से किसका भाग है? आंत का, यकृत का, रीढ़ की हड्डी का या फिर मस्तिष्क का? किसका भाग है बताएंगे। जो हमारी वर्टिब्री है वो किसमें देखने को मिलती हैं आपको पता है? तो मानव शरीर में जो रीढ़ की हड्डी वाला भाग होता है, है ना, जिसको क्या कहते हैं, स्पाइनल कॉर्ड बोल लीजिए, नोटोकॉर्ड बोल लीजिए या फिर वर्टिब्री कह लीजिए। अच्छा, वर्टिब्री कितनी होती है टोटल? वर्टिब्रेट, खैर वर्टिब्रेट आप वर्टिब्री कहा जाता है इनको, ठीक है। वर्टिब्री कितनी होती है टोटल? 33 होती हैं। कितनी होती हैं? 33 होती हैं। अब 33 में होती कौन कौन सी है? देखिए, सबसे पहले बात करेंगे थोरेसिक वर्टिब्री होती है, उसके बाद होती है सर्वाइकल वर्टिब्री, सर्वाइकल हो गई, थोरेसिक हो गई, लंबर हो गई, सेक्रल हो गई और कोकिक्स। ये पांच टाइप की वर्टिब्री होती हैं। इनको भी नोट कर लेते हैं, क्यों छूटे भाई, है ना। सारी की सारी स्कल पढ़ ली हमने, सारा का सारा क्या है, पूरा खोपड़ी पढ़ ली, पूरा फेस पढ़ लिया, तो अब क्या बचा है, हाथ पैर भी पढ़ लिए, वर्टिब्रल कॉलम ही बचता है तो इसको भी पढ़ लेते हैं। वर्टिब्री कितनी होती है? 33 होती हैं। सबसे पहली होती है सर्वाइकल। अब इनके हिंदी नाम मत याद रखिए, आप केवल इंग्लिश नाम याद रखेंगे तो सही रहेगा। सर्वाइकल वर्टिब्री होती हैं, उसके बाद थोरेसिक, थोरेसिक, फिर लंबर आती हैं, लंबर के बाद सेक्रल आती हैं और सेक्रल के बाद आती हैं कोकी, कोकी ग्वाइल बोलते हैं या कोकेक्स इन्हीं को कहा जाता है, कोकिक्स वर्टिब्री। ठीक है, तो इनमें नंबर भी नोट कर लेते हैं। सर्वाइकल कितनी होती है? 7 इन नंबर होती हैं, थोरेसिक होती हैं 12 इन नंबर, ये लंबर होती है 5 इन नंबर, सेक्रल होती है 5 इन नंबर एंड कोकिक्स होती हैं 4 इन नंबर। ठीक है, ये आप कोकिक्स आपस में फ्यूज होती हैं। सर्वाइकल कितनी है? 7, thoracic 12, lumbar 5, sacral 5 and coccyx 4 होती है। टोटल कितनी हो गई? टोटल आपको पता है कितनी हो गई, टोटल 33 वर्टिब्री होती है।
ठीक है, टोटल कितनी हो गई? ये 33 वर्टिब्री हो गई ना, 33 हो गई। सर्वाइकल, थोरेसिक, लंबर, सेक्रल और कोकिक्स। सर्वाइकल सबसे ऊपर होती हैं, जिसमें एटलस आती है, जो कि आपकी एक, जो आपकी जो यहाँ पर ये वाली बोन है, इसको कहते हैं एटलस बोन, जो सबसे पहली वर्टिब्री होती है जो स्कल से जोड़ती है। ठीक है, सबसे पहली जो आपकी वर्टिब्री होती है सर्वाइकल वर्टिब्री, जिससे आपकी गर्दन जुड़ी हुई होती है, इसको बोलते हैं एटलस बोन, और ये सर्वाइकल का पार्ट होती है। उसके बाद क्या होती है, थोरेसिक वर्टिब्री होती है, ये कहाँ पर, ये कंधे के पास होती है बीच में। ठीक है, उसके बाद लंबर होती हैं, लंबर यहाँ पर कमर के पास होती हैं। ठीक, उसके बाद सेक्रल होती हैं कमर से नीचे थोड़ा सा, और कोकेक्स नीचे सबसे मतलब पेल्विक बोन के आसपास जो आपका कूल्हा होता है, ये पेल्विक बोन के आसपास, और ये आपस में फ्यूज रहती हैं बेटा, आपस में ये क्या होती है, जुड़ी हुई रहती हैं। जो आपका पेल्विक बोन बनता है, आपने अभी पढ़ा ना, इशियम, इलियम और प्यूबिस बोन, ये तीनों की तीनों बोन इसी कोकेक्स बोन से क्या होती हैं, ये फ्यूज होती हैं, आपस में जुड़ी हुई होती हैं। ठीक, तो ये नोट कर लीजिएगा, ये भी क्या है, इंपॉर्टेंट है, आप नोट कर लेंगे तो अच्छा रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मानव शिशु के शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं, लगभग कितनी होती हैं? देखिए अब इसमें 208 दिया है, 234 दिया है, 270 दिया है और तीन सौ चौवन दिया है। कौन सा लगाएंगे बताइए, कौन सा लगाएंगे? तो देखिए वैसे लगभग जो अप्रोक्स लगाया जाता है लगभग वो कितना होता है, वो लगभग 300 हड्डियां होती है। लेकिन अब इसमें क्या है, तीन सौ चौवन एक दिया है और एक 270 दिया है, इनमें से कौन सा लगाएंगे? तो आप 270 लगाएंगे, तीन सौ चौवन नहीं लगाएंगे, ज्यादा हड्डियां नहीं लगाएंगे, कम ही लगाएंगे, क्योंकि 270 होती हैं लगभग, लगभग 300 भी लगभग बोला जाता है ना, एग्जैक्ट नहीं काउंट किया जाता है। एग्जैक्ट जो बोला जाता है वो एडल्ट फेज में बोला जाता है, जो 206 हड्डियां होती हैं, तो 270 ही लगाएंगे यहाँ पे। क्लियर? चलिए देखिए ये, और ये क्वेश्चन पूछा भी दो बार है, दोनों शिफ्ट में पूछा है। rrb ntpc 2016 में दोनों शिफ्ट में यही क्वेश्चन पूछा था। और ये क्वेश्चन मैं दावा कर रही हूँ कि बहुत लोगों ने गलत किया होगा, क्योंकि हम पढ़ते हैं क्या, लगभग 300 हड्डियां पढ़ते हैं एक नवजात शिशु में। अब 300 में हमें मिला नहीं ऑप्शन, तो हम क्या करेंगे, तीन सौ चौवन लगा के चले आएंगे। तीन सौ चौवन जब लगाओगे तो वो एग्जामिनर भी ऐसे कट करके क्या करेगा, नंबर आपको देगा, है ना, माइनस में जाओगे। तो 300 हड्डियां लगभग होती हैं, लेकिन 300 के ऊपर नहीं जाना है आपको, चौवन हड्डियां आप अपने से नहीं बढ़ा दोगे, ठीक। ये तीन सौ चौवन तो छोड़ना ही है इसमें। अब, अब इसमें कंफ्यूजन इसलिए नहीं होगा क्योंकि 270 क्या है, वो ज्यादा करीब है किसके, 300 के। बाकी 234 और 208 वो तो आसपास ही हैं, लेकिन 270 ज्यादा करीब है 300 के, तो आप 270 ही लगाएंगे। क्लियर? ये क्वेश्चंस ऐसे ही पूछे जाते हैं जो कंफ्यूजिंग होते हैं और ये गलत भी करते हैं बच्चे।
चलिए आगे बढ़े। अच्छा एक चीज और बता दीजिए, शरीर में कुल मांसपेशियों की संख्या कितनी होती है? बॉडी में मसल्स की संख्या कितनी होती है, कितनी मसल्स होती हैं टोटल? तो ये याद रखेंगे ये 639 होती हैं। ठीक है, कितनी होती हैं? लगभग छह सौ उनतालीस होती हैं। शरीर में मांसपेशियों की कुल संख्या कितनी होती है? तो ये होती है छह सौ उनतालीस, ये भी नोट कर लेंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मानव शरीर में दो हड्डियां आपस में कैसे जुड़ी हुई होती हैं? फर्स्ट ऑप्शन जोड़ों से, बी ऑप्शन अस्थिबंध से, सी ऑप्शन मांसपेशियों से या फिर छोटी हड्डी से। किससे जुड़ी हुई होती हैं? मानव शरीर में दो हड्डियां आपस में किससे जुड़ी हुई होती हैं? तो ये आपस में अस्थिबंध से जुड़ी हुई होती हैं, जिसको लिगामेंट कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। हड्डियों को जोड़ता है, हड्डियों को कौन जोड़ता है? उपास्थि और औरोलर जोड़ता है, स्नायु जोड़ता है या फिर स्नायु बंधन जोड़ता है। तो इसमें ऑप्शन डी लगाएंगे, स्नायु बंधन। क्लियर? यहाँ पर हड्डियों से जोड़ता है। लास्ट क्वेश्चन में अभी कंफ्यूज मत होइएगा। एक तो होता है हड्डी से हड्डी को जोड़ने वाला और एक होता है हड्डी से मसल्स को जोड़ने वाला। हड्डी से मसल्स का अलग होता है और हड्डी से हड्डी का अलग होता है। ठीक है, तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो अस्थियां एक दूसरे से किसी अन्य संयोजी ऊतक द्वारा जुड़ी हो सकती हैं, जिससे, अब यहाँ पर दो अस्थियों की बोन टू बोन की बात हो रही है, तो बोन टू बोन जोड़ने का काम आ, काम कौन करता है? तो ये काम करता है स्नायु। ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। एक मानव हड्डी का जोड़ नहीं है, कौन सा एक मानव हड्डी का जोड़ नहीं है? Ball and socket, gliding, micro या फिर सैडल, कौन सा एक नहीं है? ठीक है, चलिए बताएंगे इनमें से कौन सा एक मानव हड्डी का जोड़ नहीं है। बॉल एंड सॉकेट मैंने बताया ये कहाँ पर होता है, हमारे कंधे में होता है। ये आप ऐसे क्या करते हो, ये जो मूव करते हो 360 डिग्री ऐसे मूव करते हो ना, तो ये क्या है, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट कहलाता है। ग्लाइडिंग भी होता है, सैडल भी होता है, माइक्रो नहीं होता है। माइक्रो ये क्या है, ये आप कहाँ पर पढ़ते हो, ये कंप्यूटर की इकाइयों में पढ़ते हैं ना, मैक्रो माइक्रो, ये सारी की सारी चीजें आप कंप्यूटर वाली चीजों पर पढ़ते हो। ये कंप्यूटर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में मैक्रो रिकॉर्ड करने वाले चलाने एवं संपादित करने में सहायक होता है। तो ये क्या है, इससे रिलेटेड नहीं है। बाकी सारे के सारे क्या हैं, ह्यूमन बॉडी में जॉइंट्स होते हैं। मानव शरीर की सबसे मजबूत हड्डी कौन सी है? देखिए बेटा, मैंने पढ़ाया आपको कि एक तो लॉन्गेस्ट बोन होती है, एक स्ट्रॉन्गेस्ट बोन होती है और एक लार्जेस्ट बोन, सॉरी लॉन्गेस्ट या फिर लार्जेस्ट वही आएगी, स्ट्रॉन्गेस्ट कौन सी आएगी और एक स्मॉलेस्ट कौन सी आएगी। टखना है, पिंडली की हड्डी है, मेरुदंड है या फिर जांघ की हड्डी है। आपको सबसे मजबूत हड्डी बताना है।
इसमें से सबसे मजबूत हड्डी कौन सी है? अच्छा, यहाँ पर वैसे मजबूत हड्डी से देखिए, अब यहाँ पर क्या है, ऑप्शन जिस हिसाब से दिए हैं तो यहाँ पर आपको ऑप्शन क्या लगाना पड़ेगा, जांघ की हड्डी ही लगाना पड़ेगा। ये मजबूती से आप मतलब समझ सकते हो कि ये आपको कह सकते हैं लार्जेस्ट बोन ही पूछ रहा है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर अगर मान लीजिए क्या दिया होता, मैक्सिला बोन दिया होता तो आपको मैक्सिला लगाना था, क्योंकि सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बोन क्या होती है ह्यूमन बॉडी में, मैक्सिला होती है। लेकिन यहाँ पर ऑप्शन नहीं दिया है तो आप जांघ की हड्डी ही लगाएंगे, ठीक है, ऑप्शन डी ही लगाएंगे, लार्जेस्ट बोन होती है। देखिए RRB जेई में पूछा हुआ क्वेश्चन है। छाती के आसपास की हड्डियों को क्या कहते हैं? छाती जो आपकी बीच की बोन होती है उसको, पहली बात तो छाती की जो बोन होती है उसको स्टर्नम बोन कहा जाता है। छाती की हड्डियां जिसको क्या कहते हैं, चेस्ट बोन कह लीजिए। ये कौन सी है, इसको स्टर्नम कहा, ये स्टर्नम कहलाती है, स्टर्नम बोन होती है, जिससे सारी की सारी रिब्स जो आपकी पसलियां हैं वो अटैच होती हैं। चलिए, फ्रंटल बोन कहलाती है, जांघ की हड्डियां हैं, रिब्स हैं या फिर टखने की हड्डियां हैं। अब स्टर्नम बोन से कौन सी जुड़ी रहती हैं, तो आपको पता है कि इनसे सारी की सारी रिब्स जुड़ी हुई होती हैं, है ना, पसलियां जुड़ी हुई होती हैं। तो स्टर्नम से क्या है, स्टर्नम सिंगल नंबर में होती है और रिब्स क्या होती हैं, 24 नंबर में होती है। ये ऐसे क्या होती हैं, ये वो स्टर्नम बोन होती है और ऐसे इनसे क्या है, ये सारी की सारी ऐसे रिब्स जुड़ी हुई होती हैं, जो कि एक पूरा का पूरा जाल तैयार करती हैं। कितनी होती हैं, ये एक नंबर पे होती, सिंगल होती है, और रिब्स कितनी होती हैं, 12 पेयर होती हैं, 12 पेयर होती हैं, 24 इन नंबर में होती हैं। 12 पेयर में आप ऐसा समझिए कि 10 पेयर क्या होती हैं, 10 पेयर को आप कहते हो कि जो ये ऐसी बोन होती है जो स्टर्नम से अटैच होती हैं। दो पेयर ऐसे होते हैं, eleventh and eleventh and twelfth pair ऐसे होते हैं जिनको क्या कहते हैं, इनको फ्लोटिंग रिब्स कहा जाता है, तैरती हुई पसलियां। ये क्या कहलाती हैं, फ्लोटिंग रिब्स, फ्लोटिंग रिब्स कहलाती हैं, तैरती हुई पसलियां। क्यों? क्योंकि ये आगे साइड, देखिए पीछे साइड तो ये किससे जुड़ी होती है, वर्टिब्रल कॉलम से जुड़ी हुई होती है, लेकिन आगे साइड ये स्टर्नम बोन से अटैच नहीं होती हैं, तैरती रहती हैं ऐसे। ये होती कहाँ पर है, तो ये जो आपका डायाफ्राम है पेट के पास, यहाँ पर अगर टच करेंगे तो देखिए, अगर छाती पे टच करेंगे तो यहाँ तक तो क्या है, बोन्स आपकी अटैच होती हैं। नीचे वाली जो पसलियां होती हैं जो आपके कमर सॉरी पेट पे होती हैं, ये डायाफ्राम के पास होती हैं, तो ये क्या है, ये फ्लोटिंग रिब्स कहलाती हैं, तैरने वाली हड्डियां, है ना, सॉरी तैरने वाली क्या है, पसलियां। ये इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ पेयर होती हैं, टोटल ट्वेल्व पेयर होती हैं। ट्वेल्व पेयर में टेन पेयर क्या होती हैं, ये स्टर्नम से अटैच होती हैं, और दो पेयर ऐसी होती हैं जो स्टर्नम से अटैच नहीं होती हैं।
आगे साइड स्टर्नम से अटैच नहीं होती हैं, लेकिन पीछे साइड ये किससे अटैच होती हैं, वर्टिब्रल कॉलम से। जो आपका नोटोकार्ड है, वर्टिब्रल कॉलम है, उससे अटैच होती हैं। क्लियर? चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से कौन सी एक अक्षीय हड्डी है? देखिए अभी मैंने बताया कि दो पार्ट में हमारा पूरा का पूरा स्केलेटन सिस्टम डिवाइड होता है। एक तो होता है एक्सियल स्केलेटन सिस्टम और दूसरा होता है appendicular axial sorry appendicular skeleton system. अब इसमें से पूछा है कि इसमें से कौन सी एक एक्सी, एक्सी, एक्सियल बोन नहीं है, कपाल नहीं है, मेरुदंड नहीं है, कंधा नहीं है या फिर पसली नहीं है। एक्सियल स्केलेटन सिस्टम में क्या क्या पढ़ा था? एक्सियल में क्या आता है? एक्सियल में आपका स्कल आता है, उसके बाद आपका क्या आता है, आपका जो वर्टिब्रल वर्टिब्रल कॉलम है ये आता है। वर्टिब्रल कॉलम के बाद क्या आता है, सारी की सारी रिब्स आती हैं, ठीक। तो ये किस में आती हैं, ये आपके एक्सियल स्केलेटन सिस्टम में आती हैं। दूसरा होता है एपेंडिकुलर, एपेंडिकुलर स्केलेटन सिस्टम, ठीक है। एक्सियल स्केलेटन सिस्टम हो गया और अपेंडिकुलर स्केलेटन सिस्टम हो गया। अब इसमें क्या क्या आती हैं, तो इसमें आपके फोर लिम्स, इसमें क्या आते हैं, फोर लिम्स, और क्या आते हैं, हिंड लिम्स बोलते हैं। हाँ, पैरों को आपके हिंड लिम्स कहा जाता है। और एक चीज और ध्यान रखेंगे, एक तो होते हैं गर्डिल होते हैं, एक होते हैं पेक्टोरल गर्डिल और एक होते हैं क्या, ये पेल्विक गर्डिल। तो ये भी किस में आते हैं, ये होते हैं इसी में, ये पेक्टोरल गर्डिल, ठीक है, और एक होते हैं पेल्विक गर्डिल। तो ये भी किस में आते हैं। अब इसमें आपको बस फोर लिम्स इसमें कितनी होती हैं, टोटल कितनी होती हैं, तो फोर लिम्स में आपको ध्यान रखना है। फोर लिम्स हिंड लिम्स वैसे काउंट किया जाता है, इनमें पेक्टोरल गर्डिल और पेल्विक गर्डिल भी देखा जाता है। पेक्टोरल गर्डिल जिसमें आपकी स्कैपुला आती है, ये कंधे वाली हड्डी, ठीक है, ये आते हैं। और ऐसे ही इसमें आपके जो पेल्विक गर्डिल है जिसमें ये कमर वाली हड्डियां आती हैं, तो ये आते हैं, ठीक। तो ये ध्यान रखेंगे। अच्छा, इसमें क्या है, ये 120 एक सौ, ये कितनी फोर लिम्स 60 हड्डियां होती हैं, ये भी 60 हड्डी होती हैं। ये क्या होते हैं, पेक्टोरल गर्डिल 3 होते हैं आई थिंक, और ये भी क्या होते हैं, नहीं ये छह छह होते हैं। एक मिनट मैं थोड़ा सा इसको बता देती हूँ कितना होता है।
देखिए स्केलेटन में कितनी होती हैं, 126 बोन होती हैं, ठीक है। और 126 में क्या हो गई, पहले तो एपेंडिकुलर स्केलेटन सिस्टम में 126 बोन होती है। 126 में क्या क्या आएंगी, तो अपर वाले जो आपकी पेक्टोरल गर्डिल है उसमें क्या होती है, उसमें दो चार हड्डियां होती हैं, ठीक है। कितनी होती हैं, चार हड्डियां होती हैं। और पेल्विक गर्डिल में क्या होती हैं, दो बोन होती हैं। पेल्विक गर्डिल में इसमें का क्या है, दो बोन होती हैं और इसमें चार होती हैं। चार में पेक्टोरल गर्डिल में दो स्कैपुला होती है जो कंधे वाली हड्डी होती है, और दो ये क्लेविकल बोन होती है जिसको ब्यूटी बोन कहा जाता है। ये वाली बोन जो दिखाई देती है सामने, इसको क्या कहते हैं, ब्यूटी बोन भी कहते हैं ना। तो ये पेक्टोरल गर्डिल में आती है। पेल्विक गर्डिल में दो बोन आती हैं और बाकी फोर लिम्स और हिंड लिम्स। ये तो टोटल 120 शायद मैंने बताया था, ये 126 होती हैं, ठीक है। 126 क्या है, ये किसमें होती हैं, एपेंडिकुलर स्केलेटन सिस्टम में। अब इसमें एक चीज और है, इसमें आपको पता है कि जो हाथ वाली हड्डियां हैं फोर लिम्स जिसमें सिक्सटी सॉरी सिक्सटी होती हैं दोनों को मिला के, एक हाथ में तीस हड्डी होती है। यहाँ से शुरुआत करते हैं, ये ह्यूमरस कहलाती है, उसके बाद ये रेडियस अल्ना होती है, यहाँ पर आपकी क्या होती है, फेलेंजेस होती हैं, ठीक है। रेडियस अल्ना हो गई, फेलेंजेस हो गई। फेलेंजेस में आपकी ये हाथ में, अब इसमें तीन पार्ट होते हैं, एक होती है कार्पल, मेटाकार्पल और फेलेंजेस, ठीक है। कार्पल ये वाले जो ये आपका क्या है, ये कोहनी होती है, मो, ये मोड़ने वाला ये कार्पल होता है यहाँ पर। उसके बाद इसमें जो अटैच होती है मेटाकार्पल होती हैं, और ये जो उंगलियों की हड्डियां होती हैं ये तीन तीन जो होती हैं ये मेटाकार्पल कहलाती, सॉरी ये क्या फेलेंजेस कहलाती हैं। तो ये सिक्सटी सिक्सटी हो गई। ऐसे ही हाथ जो पैर वाली हड्डियां हैं तो उसमें क्या होती है, टीबिया, टीबिया हो गई, फिबुला हो गई, फीमर हो गई, पटेला हो गई, टॉर्सल्स, मेटाटॉर्सल्स और फेलेंजेस। टीबिया जिसको आप सॉरी फीमर, सबसे फीमर से शुरुआत करते हैं, फीमर बोन जिसको आप थाई बोन बोलते हो, उसके बाद पटेला जिसको आप घुटने वाली हड्डी बोलते हो, है ना, घुटने वाली जो कहते नहीं कटोरी जैसी हड्डी है, तो वो क्या होती है, वो घुटने वाली हड्डी होती है। उसके बाद नीचे क्या होती है, तो नीचे जो बोन होती है उसके टीबिया और फिबुला बोन कहलाती है। टीबिया फिबुला बोन के नीचे फिर जो बोन होती है तो उसको टॉर्सल्स बोन कहा जाता है, ठीक है। क्या कहते हैं, टॉर्सल्स कहते हैं। उसके बाद मेटाटॉर्सल्स आते हैं और फिर जो पैर की उंगलियां होती हैं उनकी हड्डियां फेलेंजेस कहलाती हैं। तो ये बोन्स किस में होती हैं, पैर में होती हैं। पेक्टोरल गर्डिल मैंने बताया स्कैपुला बोन होती है, जो आप ऐसे अगर ये टच करोगे ये कंधे वाली हड्डी, तो ये हो गई। और ये दो क्या होती हैं आपकी क्लेविकल बोन हो गई जिसको ब्यूटी बोन कहा जाता है। तो ये पेक्टोरल गर्डिल में आती है। दो पेल्विक गर्डिल में भी आती हैं बोन। पेल्विक गर्डिल मतलब नीचे वाला पार्ट जो होता है ठीक है, पेल्विक गर्डिल में दो बोन आती हैं आपकी, और इसमें कौन कौन सी बोन आती है, तो इसमें कोक्सिल और हिप बोन आती है। कोक्सिल या इसी को, सॉरी, कोक्सल एक बोन होती है और एक या इसी को इनोमिनेट बोन कहा जाता है, जिसको आप हिप बोन कह सकते हो। तो ये आपके पेल्विक गर्डिल में देखने को मिलती हैं। क्लियर? तो ये आपके क्या हो गए, एपेंडिकुलर स्केलेटन सिस्टम। अब आते हैं हम किसमें, एक्सियल स्केलेटन सिस्टम में। ठीक है, एक्सियल स्केलेटन सिस्टम की बात करते हैं। इसमें टोटल कितनी होती हैं, तो देखिए टोटल कितनी होती हैं, 180 बोन होती हैं। 180 बोन होती हैं टोटल किसमें, एक्सियल स्केलेटन सिस्टम, सॉरी ये 180 नहीं 80 ये होती हैं और 126 ये होती हैं, ये 126 होती हैं। टोटल कितनी हो गई, 206 हो गई ना। अब इसमें देखिए, इसमें कौन कौन सी हैं जो कि क्या बनाती हैं, टोटल एक्सियल स्केलेटन सिस्टम की अगर आप बात करते हो तो इसमें कौन कौन सी बोन होती हैं, इसको भी नोट कर लीजिए। देखिए तो स्कल में क्या होती हैं, स्कल में आपको पता है आपकी जो बोन होती है स्कल में 29 होती हैं। ये अभी मैंने डिटेल्स से पढ़ाया आपको। 29 में अब क्रेनियल बोन्स कितनी होती हैं, 8 होती हैं, फेशियल बोन कितनी होती है, 14 होती है, ईयर ऑसिकल कितनी होती है, 6 होती हैं, और एक आपकी गले की हड्डी हायोड बोन होती है। उसके बाद वर्टिब्रल कॉलम में कितनी होती हैं, तो वर्टिब्रल कॉलम में आपको पता है ट्वेंटी सिक्स बोन होती हैं। और रिब्स में कितनी होती हैं, रिब्स में 12 पेयर होती हैं, ये 12 पेयर ये होती हैं, और एक क्या होती है, स्टर्नम बोन भी होती है। स्टर्नम बोन जिसको क्या कहते हैं, चेस्ट बोन भी कहते हैं, और इसी से सारी की सारी रिब्स क्या होती हैं, अटैच हुई होती हैं। ठीक है, तो देखिए अगर आप अलग अलग करके पढ़ोगे तो ट्वेंटी टू बोन्स क्या हैं, सॉरी फोर्टीन्थ बोन्स क्या हो गई, फेशियल बोन हो गई, एट क्रेनियल बोन हो गई, उसके बाद आपकी सिक्स ईयर ऑसिकल्स हो गई, वर्टिब्रल कॉलम में कितनी ट्वेंटी सिक्स बोन होती हैं। ठीक है, तो ये आपकी कितनी हो गई, टोटल बोन हो गई एट्टी, ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी सिक्स, उसके बाद ट्वेल्व और एक ये वन, कितनी हो गई टोटल।
देखिए 29 क्या है, स्कल बोन हो गई, फिर क्या है, फिर वर्टिब्रल कॉलम की 26 बोन हो गई, उसके बाद क्या आती हैं 12 पेयर में ट्वेंटी फोर हो जाएंगी ना, प्लस ये कितनी हो गई, 24 रिब्स हो गई और एक स्टर्नम बोन हो गई। तो ये आपके एक्सियल स्केलेटल सिस्टम में आती हैं। अपेंडिकुलर स्केलेटल सिस्टम में 126 बोन आती हैं, 126 और कितनी हो गई 126 और कितनी 80 बोन, दोनों क्या हो गई मिला के 206 बोन हो गई। तो ये टोटल कितनी हो गई आपकी 206 बोन हो गई, जो कि ह्यूमन एडल्ट बॉडी में आपको देखने को मिलती हैं। ठीक है, तो इस टाइप से आपकी सारी की सारी हड्डियां डिवाइड होती हैं। चलिए अब यहाँ पर पूछा कौन सा है, इनमें से कौन सी एक्सियल बोन नहीं है। कपाल जिसको आप क्या बोलते हो, ये बिल्कुल है एक्सियल बोन। मेरुदंड ये भी है जिसको आप क्या बोलते हो, इस वर्टिब्रल कॉलम कहते हो। कंधा, कंधा क्या आपका आता है, तो कंधा ही नहीं आता है। कंधा किस में आता है, पेक्टोरल गर्डिल आता है, और पेक्टोरल गर्डिल आपके किस में आता है, अपेंडिकुलर में आता है। पसली जिनको रिब्स बोलते हो वो भी आपके स्केलेटन सिस्टम का ही पार्ट है और वो एक्सियल स्केलेटन सिस्टम में आता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। रीढ़, रीढ़ को भी कहा जाता है, रीढ़ को और क्या कहते हैं, इसको मेरुदंड भी कहते हैं। फीमर आपकी बोन है, थाई बोन, वृक्ष कुछ लेना देना नहीं है, और रिब्स क्या है आपकी जो पसलियां हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे। एक मानव शरीर में अनैच्छिक मांसपेशियां कहाँ होती हैं? एक मानव शरीर में अनैच्छिक मांसपेशियां कहाँ पर होती हैं? एक मानव शरीर में अनैच्छिक पेशियां कहाँ पर होती हैं? ठीक है, लिम्स में होती हैं, दिमाग में, दिल में या फिर जबान पे। अनैच्छिक का मतलब होता है कि ये आपकी इच्छा से नहीं चलती हैं, इनको चलना है तो चलना है। ठीक है, ये आपकी इच्छा से नहीं चलती हैं, इनको चलना है तो चलना है। तो बताइए कहाँ पर मानव शरीर में अनैच्छिक पेशियां होती हैं? एक मानव शरीर में अनैच्छिक पेशियां कहाँ पर होती हैं? ये ऐसी पेशियां होती हैं जो आपके बिना इच्छा के चलती हैं, इनको इनवॉलेंट्री मसल्स कहा जाता है। और इनवॉलेंट्री मसल्स ऐसी मसल्स होती हैं जो कंटिन्यूअस काम कर रही होती हैं, आपकी इच्छा से नहीं चलती हैं, ये आपके दिल में देखने को मिलती हैं। ठीक है, हार्ट में, हार्ट में जो पेशी होती है, वैसे इनको कार्डियक मसल्स भी कहा जाता है, जो कैसी होती हैं, अनैच्छिक होती हैं, इनवॉलेंट्री मसल्स होती हैं। इनवॉलेंट्री मसल्स का मतलब कि इनमें आपका कंट्रोल नहीं होता। जैसे हाथ में आपका कंट्रोल है ना कि आप हाथ चलाओगे कि नहीं चलाओगे, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। बट जो आपकी हृदय है, हृदय की जो मांसपेशियां हैं उसका आपका कंट्रोल नहीं है। वो ऐसा नहीं है कि आप कह दो कि भैया चलो तुम बारह घंटे काम कर लिए, अब दो घंटे रेस्ट कर लो, है ना, ऐसा नहीं होता। अगर दो घंटे रेस्ट में चले गए तो आप ही रेस्ट इन पीस हो जाओगे। तो वो अगर ऐसा हो तो फिर कंट्रोल कर पाए इंसान तो फिर तो बात ही कुछ और है। तो ये कुछ ऐसी ऐसी पेशियां होती हैं जो कंटिन्यूअस काम कर रही होती हैं और इनमें आपका वश नहीं चलता है। ये कंटिन्यूअस काम करने वाली जैसे कि हार्ट की हो गई, ठीक है, आपकी जो पैरास्टालसिस मूवमेंट होता है स्टमक में वो भी अनैच्छिक होती हैं। मांसपेशियों को हड्डियों से जोड़ता है, कौन सा एक कौन सा एक स्ट्रक्चर है जो मांसपेशियों को हड्डियों से जोड़ता है? तो ये मांसपेशियों को हड्डियों से कौन जोड़ता है? इनको क्या कहते हैं? उपास्थि कहते हैं, सिरा कहते हैं, आरोलर कहते हैं, या फिर इनको क्या कहा जाता है? स्नायु बंधन कहा जाता है। तो ध्यान रखेंगे ये सिराएं हैं जो मांसपेशियों को किससे जोड़ते हैं? मांसपेशियों को हड्डियों से जोड़ते हैं, और हड्डियों से हड्डियों को जोड़ने का काम कौन करता है? वो स्नायु करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अस्थि कोशिकाएं एक हार्ड मैट्रिक्स में अंतः स्थापित होती हैं जो बना होता है कैल्शियम और फास्फोरस का, कैल्शियम और कैल्शियम और सोडियम का, फास्फोरस और सोडियम का, या फिर कैल्शियम और फास्फोरस का। चलिए बताएंगे किसका बना होता है। अस्थि कोशिकाएं एक हार्ड मैट्रिक्स में अंतः स्थापित होती हैं जो किसका बना होता है? तो ये क्वेश्चन ऑलरेडी हम कर चुके हैं। कैल्शियम और फास्फोरस का बना होता है। फास्फोरस को पी से डिनोट करते हैं। सी ए का क्या होता है? कैल्शियम होता है। मांसपेशियों की क्रिया से उत्पन्न बल को क्या कहा जाता है? रासायनिक बल कहते हैं, शारीरिक बल कहते हैं, पेशीय बल कहते हैं, या फिर यांत्रिक बल कहते हैं। तो मांसपेशियों से उत्पन्न बल को क्या कहते हैं? पेशीय बल कहा जाता है, मस्कुलर फोर्स कहा जाता है इसको। क्लियर, पेशीय बल कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, स्वैच्छिक मांसपेशियों में विद्यमान होती हैं। स्वैच्छिक मांसपेशियां कहाँ पर विद्यमान होती हैं? जिगर में, जिसको आप लिवर कहते हो, लिवर में, ठीक है, हाथ में आपके हैंड में हो गई, हृदय में, हार्ट में होती हैं, या फिर फेफड़े में जिनको आप लंग्स कहते हो। कहाँ पर विद्यमान होती हैं स्वैच्छिक मांसपेशियां जिसको आप अपनी मर्जी से चला सकते हो? तो ये आपके हाथ, पैर, गर्दन, इन सब जगह पर देखने को मिलती हैं जो आपकी मर्जी से चलता है, है ना। हाथ आपकी अगर आपने चाहा है, हम लिखना चाह रहे हैं तभी लिख पा रहे हैं, अगर कह देंगे नहीं लिखना है तो नहीं लिखेंगे, ठीक है। पैर आप मूव करोगे तो ही मूव होगा, गर्दन आपको मूव करनी है तो ही मूव होगी। तो हाथ, पैर, गर्दन, इन सभी जगह क्या होती हैं? स्वैच्छिक मांसपेशियां देखने को मिलती हैं जिसको आप अपनी इच्छा के अनुसार चला सकते हो। बाकी अगर लीवर की बात कर लें, लीवर आपका कंटिन्यूअस काम कर रहा होता है, हार्ट काम कर रहा है, लंग्स काम कर रहा है, इन सभी जगह क्या होती हैं? आपकी इच्छा से चलने वाली मांसपेशियां नहीं होती हैं, वो अनैच्छिक मांसपेशियां होती हैं, इनवॉलेंट्री मसल्स होती हैं जो कंटिन्यूअस काम कर रही होती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, जॉइंट पर हड्डी की सतह को मुलायम करता है, क्या होता है? कार्टिलेज होता है, एरियोलर होते हैं, टेंडन होते हैं, या फिर बंधन होते हैं। जॉइंट पर हड्डी की सतह को कौन मजबूत करता है, सॉरी कौन मुलायम करता है? तो ये कार्टिलेज होते हैं जो हड्डियों को क्या करते हैं, नरम, एक तरह से उनको नरम करके रखते हैं।
अस्थि कोशिकाएं एक दृढ़ आव्यूह में अंतः स्थापित होती हैं जो से बना होता है, कैल्शियम और फास्फोरस से बना होता है, है ना। किससे बना होता है? तो ये कैल्शियम और फास्फोरस से बना हुआ होता है। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, कौन सा खनिज हड्डियों के लिए आवश्यक है? इनमें से कौन सा सबस्टेंस है जो हड्डियों के लिए बहुत ही आवश्यक है? जिंक है, आयरन है, सल्फेट है या फिर कैल्शियम है। किसकी कमी से हड्डियां कमजोर होती हैं? तो आपको पता है अगर कैल्शियम की कमी है, डॉक्टर्स कहते हैं ना कि कैल्शियम की कमी है, कैल्शियम की टेबलेट दो या कैल्शियम ऐसी ऐसी चीजें खाओ जिसमें कैल्शियम मिल जाए, तो कैल्शियम की कमी के कारण हड्डियां कमजोर होती हैं। अगर कैल्शियम नहीं रहेगा तो हड्डियों में कमजोरी आती है, तो ये हड्डियों के लिए बहुत ही आवश्यक है। मांसपेशियों को कंकाल मांसपेशियां भी कहा जाता है। कौन सी ऐसी मांसपेशियां हैं जिनको क्या है, स्केलेटन मसल्स भी कहा जाता है। क्लियर? तो इनको कहते हैं ऐच्छिक मांसपेशियां। ऐच्छिक मांसपेशियां मतलब कि इन ये वॉलेंट्री मसल्स होती हैं। क्या कहलाते हैं, इनका इंग्लिश नाम क्या है? इनको बोलते हैं वॉलेंट्री, ठीक है, वॉलेंट्री मसल्स। इनको और क्या कहते हैं, वॉलेंट्री मसल्स कह लीजिए, या इन्हीं को स्केलेटन मसल भी कहा जाता है, स्केलेटन मसल्स। अच्छा, वॉलेंट्री का मतलब होता है कि आपकी इच्छा के अनुसार चलने वाली, ऐच्छिक का मतलब तो यही है ना, आपकी इच्छा के अनुसार चलने वाली। और ये स्केलेटन मसल्स हैं, मतलब कि आपके स्केलेटन हमारे हाथ में है, हमारे पैर में है, गर्दन में है, जहां पर हमको मूव करना है वहां पर ये स्केलेटन में देखने को मिलती हैं, तो इन्हीं को स्केलेटन मसल्स भी कहते हैं। अनैच्छिक, रेखित और हृदयक, हृदय पेशी जिनको कार्डियक मसल्स कहते हैं, अनैच्छिक इनवॉलेंट्री मसल्स होती हैं, इनको क्या कहते हैं, ये अपनी मर्जी से चलने वाली हैं, इसमें हमारा कोई रोल नहीं होता है। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मानव शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी कौन सी है? अभी तक हम बात कर रहे थे मानव शरीर की सबसे बड़ी बोन, बोन की बात कर रहे थे, अब बात करते हैं मांसपेशी की। अंशपेशी है, स्टेपिडियस पेशी है, टिबिया टिबिया सॉरी टिबियालिस पेशी है या फिर हृदय पेशी है। मानव शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी कौन सी है ये बताना है, तो इसमें ध्यान रखेंगे ये है स्पेडी सॉरी स्पेडियस पेशी। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मांसपेशियों मांसपेशियां शरीर के सभी अंगों में रक्त पंप करके पहुंचाने में हृदय की सहायता करती हैं, जिसमें लयबद्ध संकुचन और विश्राम की आवश्यकता होती है। फर्स्ट ऑप्शन ट्राई ट्राइसेप है, बाइसेप है, कार्डियक है या फिर इसको बोलते हैं सोलेसस है, सोलेयस है। कौन सी मसल्स ऐसी होती हैं जो कि शरीर के सभी अंगों में रक्त पंप करके पहुंचाने का काम करती हैं और लयबद्ध इनमें संकुचन होता है, तो ये कौन सी मसल्स होती हैं, इनको कहते हैं कार्डियक मसल्स। क्या कहलाती हैं? ये कहलाती हैं कार्डियक मसल्स। ठीक है, कौन सी मसल्स कहलाती हैं? ये है कार्डियक मसल्स। ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। न्यूनतम आधात्री मैट्रिक्स वाला एक संयोजी ऊतक है, सबसे कम जिसमें मैट्रिक्स होता है, रक्त है, स्नायु है, अस्थि है या फिर प्लाज्मा है। कौन सा ऐसा मैट्रिक्स है जिसमें सबसे कम क्या होती है, सबसे कम मैट्रिक्स देखने को मिलती है? तो ये होती है स्नायु। ठीक है, कौन सी होती है? इसको कहते हैं स्नायु। बाकी रक्त आपको पता है ये लिक्विड होता है, इसमें मैट्रिक्स होता ही होता है, अस्थि में भी होता है और प्लाज्मा में भी होता है। धारीदार पेशियां होती हैं, एक नाभिक की होती हैं, सिंगल न्यूक्लिएटेड होती हैं, डबल न्यूक्लिएटेड होती हैं, मल्टी न्यूक्लिएटेड होती हैं, या फिर ये कोई भी न्यूक्लियस उसमें नहीं देखने को मिलता है। तो इसमें ध्यान रखेंगे जो धारीदार मांसपेशियां होती हैं वो मल्टी न्यूक्लिएटेड होती हैं, बहुनाभिक, इसको बोला जाता है मल्टी न्यूक्लिएटेड। क्लियर, क्या कहते हैं? मल्टी न्यूक्लिएटेड, बहुत सारे नाभिक इनमें देखने को मिलते हैं। धारीदार मांसपेशियों को क्या कहते हैं? इन्हीं को स्केलेटन मसल्स भी कहते हैं। इन्हीं को क्या कहा जाता है? कंकाल पेशियां या स्केलेटन, स्केलेटन मसल्स कह लीजिए, ऐच्छिक मांसपेशियां कह लीजिए, ठीक है, वॉलेंट्री मसल्स कह लीजिए। तो इसमें मल्टी न्यूक्लिएटेड क्या होते हैं? नाभिक देखने को मिलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारी मांसपेशियों में अधिक ऑक्सीजन की आपूर्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन हृदय की गति को बढ़ा देता है? Insulin hormone, animal hormone, thyroxine hormone या फिर एड्रेनलाइन, एड्रेन, सॉरी एड्रेनलाइन हार्मोन। कौन सा हार्मोन है जो हमारी मांसपेशियों में अधिक ऑक्सीजन की आपूर्ति के लिए हार्मोन्स हृदय की गति को बढ़ा देता है? तो ये है एड्रेनलिन हार्मोन। इसको फाइट एंड फ्लाइट हार्मोन कहा जाता है। क्या कहते हैं इसको? एक चीज और ध्यान रखेंगे, fight or flight, fight or, इसको फाइट आर फ्लाइट हार्मोन भी कहा जाता है। और ये इसलिए कहा जाता है क्योंकि जब डर लगता है ज्यादातर तो ये क्या होता है, डर होता है, ये ये सब चीजों के लिए भी यही रिस्पॉन्सिबल होता है। ठीक है, तो ये भी ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कान के अंदर कंपन तीन हड्डियों द्वारा प्रवर्तित होता है, जैसे बीच वाले कान में। फर्स्ट फर्स्ट ऑप्शन है हैमर, कोकली और स्टर स्टरप के द्वारा, ऑडिटर बोन एनिमल और स्टर स्टरिप, हैमर एनविल और स्टरिप, या फिर हैमर एनविल और पिन्ना के द्वारा। कान के अंदर कंपन तीन हड्डियों द्वारा प्रवर्तित होता है, जैसे कि बीच में बताएंगे कौन कौन सी हैं, तो इसमें क्या होगा राइट आंसर।
इसमें होगा हैमर, एनविल और स्टरप। ये तीन पोर्शन होते हैं आपके कान के। फर्स्ट हैमर होता है, उसके बाद क्या होता है हैमर, इसका बाहरी सिरा कान के पर्दे से तथा भीतरी चौड़ा सिरा इनकस से जुड़ा हुआ होता है। ये हथौड़े के समान होता है और इसकी लंबाई 8 से 9 मिलीमीटर होती है, ठीक है। दूसरा पोर्शन होता है एनविल, इसका बाहरी सिरा मैलियस से तथा भीतरी सिरा स्टेपीज से जुड़ा हुआ होता है। इसका आकार तिहाई की तरह होने के कारण इसे, सॉरी निहाई की तरह, एनविल की तरह होता है। और तीसरा होता है स्ट्रिप, यह अस्थि घोड़े की जीन के रकाव की तरह होता है, इसके मध्य में एक छिद्र होता है। तो ये तीनों पोर्शन आपके कान के अंदर कंपन तीन हड्डियों द्वारा जो प्रवर्धित होते हैं उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। हमारे कानों में की उपस्थिति के कारण जो एक प्रकार की संयोजी ऊतक है, कानों को मोड़ा जा सकता है। फर्स्ट ऑप्शन सिराओं, हड्डियों, उपास्थियों या फिर स्नायुओं। जो आपका ईयर पिन्ना है, आप ऐसे क्या करते हो, पकड़ के मोड़ देते हो ना, किसी का कान पकड़ के ऐसे घुमा देते हैं, तो वो किस वजह से, उसमें कोई हड्डी नहीं होती है, इसमें केवल और केवल उपास्थियां होती हैं, जिनको क्या कहते हैं, कार्टिलेज कहा जाता है। ये कार्टिलेज कहलाती हैं। तो कार्टिलेज का बना हुआ होता है, इसी वजह से आप उसको क्या कहते हो, घुमा पाते हो। ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, मध्य कान में मौजूद तीन हड्डियों के नाम क्या हैं? Femur, hammer, tibia, hammer, anvil, stirrup, humer humerus, हंसली, स्टरप या फिर रेडियस, अल्ना और हैमर। चलो तीन बताना है मध्य कान में मौजूद तीन हड्डियों के नाम। जो मिडिल ईयर है आपका, उसमें कौन सी तीन हड्डियां देखने को मिलती हैं? तो अभी हमने पढ़ा ये है हैमर, एनविल और स्टरप। क्लियर, ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसपेशियों का वह भाग जो संकुचन उत्पन्न करने के लिए सिकुड़ता है क्या कहलाता है? मायोसिन कहलाता है, पुलिका कहलाता है, अधिपोषिका कहलाता है या फिर एक्टिन कहलाता है। मांसपेशियों का वह भाग जो संकुचन उत्पन्न करने के लिए सिकुड़ता है उसको क्या कहते हैं? तो उसको एक्टिन कहते हैं। क्लियर, क्या कहते हैं उसको? एक्टिन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में द्विशिरस्क मांसपेशियां कहाँ स्थित होती हैं? बाह में, पेट में, कूल्हे में या फिर पिंडली पिंडली में। मानव शरीर में द्विशिरस्क मतलब दो सिराएं जिसमें होती हैं वो मांसपेशियां कहाँ पर होती हैं? तो वो बाह में होती है, हमारे बाह में, ठीक है। कहाँ पर होती हैं? हाथ में। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
मायोसिन और एक्टिन क्या है? मांसपेशीय प्रोटीन है, मांसपेशीय कार्बोहाइड्रेट है, मांसपेशीय वसा है या फिर मांसपेशीय एंजाइम्स हैं। तो ये ध्यान रखेंगे, मायोसिन प्रोटीन और एक्टिन प्रोटीन ये मांसपेशीय प्रोटीन्स हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल हैं, जो आपकी मसल्स हैं उनमें जो मूवमेंट होता है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सार्कोलेमा वह झिल्ली है जो को कवर करती है। सार्कोलेमा किसको कवर करती है? मेरुदंड को, तंत्रिका तंत्र को, मांसपेशीय तंतु को या फिर आंतरीय तंतु को। सार्कोलेमा वह झिल्ली है जो किसको कवर करती है? तो ये ध्यान रखेंगे, सार्कोलेमा वह झिल्ली है जो मांसपेशीय तंतु को कवर करती है। ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मानव शरीर में पाई जाने वाली हड्डी नहीं है? First option stirrup, hammer, anvil या फिर एक्स। इनमें से कौन सी एक हड्डी है जो मानव शरीर में नहीं देखने को मिलती है? तो एक्स मानव शरीर में नहीं देखने को मिलती है। बाकी आपको पता है ये तीनों के तीनों क्या है? मिडिल ईयर की हड्डियां हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नी कैप को क्या कहा जाता है? नी कैप क्या कहलाता है? टांग के अगले भाग की हड्डी, पलिया कहते हैं, मैलस कहते हैं या फिर कंधे की हड्डी कहते हैं। नी कैप क्या कहलाती है? नी कैप को क्या कहते हैं? पलिया कहा जाता है या इसी को नी कैप जिसको आप घुटना बोलते हो उसको कहते हैं। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन अस्थिबंध लिगामेंट द्वारा जुड़े हुए होते हैं? लिगामेंट किसको किससे जोड़ने का काम करते हैं? मांसपेशी से हड्डी को, हड्डी से हड्डी को, या फिर त्वचा से मांसपेशी, त्वचा और मांसपेशी को, या तंत्रिका मांसपेशी को। तो ध्यान रखेंगे लिगामेंट्स किसको किस किससे किसको जोड़ते हैं, तो ये बोन टू बोन कनेक्ट करने का काम करते हैं। क्लियर, बोन टू बोन कौन जोड़ता है? लिगामेंट जोड़ते हैं। और बाकी बात करेंगे, चलिए सॉरी, तो यहाँ पर हो गया ये कंप्लीट आपका स्केलेटन सिस्टम। क्लियर, यहाँ पर आपका स्केलेटन सिस्टम कंप्लीट होता है। तो आई होप कि ये क्लास आप लोग के लिए बहुत ही बेनिफिशियल रही होगी। इसको एक बार पूरा पढ़ लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ अपने ग्रुप्स में ज़रूर शेयर करिएगा और अपने कमेंट्स ज़रूर छोड़िएगा, ताकि हमको आपका एक जो रिएक्शन है या जो आपका एक तरह से आप लोग जब कमेंट करते हो तो उसके बाद हमको पता चलता है कि अच्छा इन चीज़ों पे अभी और सुधार करना है। ठीक है, तो अपने कमेंट जरूर छोड़िएगा। बाकी अब नेक्स्ट टॉपिक में हम मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक पढ़ते रहिए। All the best, thank you class.